Good evening everyone. Extremely sorry for the delays. आप सभी ने ये अपने जीवन में देखा होगा कि जब आप किसी चीज के लिए बहुत दृढ़ संकल्पित होते हैं, सारी बाधाएं तभी आती है। तो there were some network and technical issues, all set now. तो चुनौतियों से ऊपर आकर आज हम लोग तैयार हैं अपने सामने जो लक्ष्य है उसे प्राप्त करने के लिए। तो welcome to this session. I hope I am audible and visible to you guys. तेजी से मुझे बताओगे कि क्या मैं आपको बेहतरीन तरह से दिखाई सुनाई दे रहा हूं या नहीं, बताइए। Am I audible and visible to you people? फटाफट इन दी चैट। क्या मेरी आवाज, आवाज नहीं आ रही है अभी? Latency. Okay, I guess now we are audible. Fine. नहीं, गुंडा बनेंगे, रुक जाओ, <laughs> गुंडा बनेंगे। तो okay, I guess now we are all set to go. Yes yes, बढ़िया है। तो स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। कुछ नेटवर्क इश्यूज आ रहे हैं शायद, चलिए तो देखो कहानी क्या है मैं बता रहा हूं आपको। चारों बुक रख लेना अपने पास में। आज का सेशन जो होगा हमारा, तो आज के सेशन का ऑब्जेक्टिव होगा कि हम कुछ इस तरह से सेशन का फ्लो मेंटेन करें कि आप लोगों को मैं पीवाईक्यू बताते चलूं, एक रैपिड रिवीजन देते चलूं, तीसरी चीज कोई फैक्ट है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज है वो बताते चलूं, और बीच-बीच में कुछ एमसीक्यूज रहेंगे तो जिसमें हमारी तुम्हारी वो जो टीम टीम वाली गेम है वो चलती रहे। ठीक है, तो ये पूरा ऑब्जेक्टिव है। ऑल गुड ना? Okay, all good. तो एक बार तेजी से हो जाए आज का session OP in the chat. Computer का पेपर कैसा गया? ठीक है, और एक बार सेशन को शेयर करेंगे। Victory over boards. Let us start with this.
चलिए शुरू करते हैं। तो the motto is very clear, very straight, let us have victory over boards. Session का ऑब्जेक्टिव ऐसा है कि मैं आपको रिवीजन करवाऊंगा शॉर्ट में, एकदम शॉर्ट में, और बताऊंगा कि जैसे सेक्शन ए के हिसाब से जो फैक्ट्स वगैरह हैं वो आपको देते चलूंगा सारे चैप्टर्स के। एमसीक्यूज हम बीच-बीच में कुछ लेके चलेंगे और पीवाईक्यूज में आपको हिंट देते जाऊंगा कि ऐसे सवाल आते हैं, ठीक है। स्पेसिफिक सेशन, प्रैक्टिस सेशन अलग से करेंगे हम, बाकी ये ऑब्जेक्टिव रहने वाला है। तो एक बार दबा के सेशन को शेयर कर दो। I guess now everything is fine, दिखाई सुनाई भी दे रहे हैं, बढ़िया, सेशन भी सही तरीके से चल रहा है, ठीक है। चलिए तो let us start with this complete SST. देखो इकोनॉमिक्स से स्टार्ट करते हैं, इकोनॉमिक्स, civics, ज्योग्राफी और हिस्ट्री, इस तरह से, ठीक है। तो यहां जैसे अगर हम बात करें इकोनॉमिक्स जो हमारा चैप्टर है, तो इकोनॉमिक्स चैप्टर में टॉपिक्स आपको क्या क्या है, स्नैप रिकैप, एकदम स्नैप। इंडिविजुअल डेवलपमेंट के बारे में बताया गया है, जहां पे आपको यह बताया है, क्या रिकॉल करते चलना आप लोग भी, कि नोशन फॉर डेवलपमेंट जो होता है वो हर इंसान का अलग-अलग होता है। यहां से एमसीक्यू बहुत सारे बनते हैं। क्या है कि एक फार्मर का डेवलपमेंटल गोल क्या होगा, एक, अ, रिच हाउस होल्ड, अ, रूरल एरिया में एक वुमेन रह रही है उसका डेवलपमेंटल गोल क्या होगा, लैंडलेस फार्मर का क्या होगा, रिच फार्मर का क्या होगा। तो ऐसे बहुत सारे इंडिविजुअल्स की कैटेगरी में अलग-अलग डेवलपमेंटल गोल्स होते हैं सभी के, ठीक है। अब वो अलग-अलग डेवलपमेंटल गोल्स होते हैं, अब इंडिविजुअल से ही नेशन बनता है। तो वैसे अगर हम बात करें तो ने-, नेशनल डेवलपमेंट की जब बात आएगी तब भी आइडिया फॉर डेवलपमेंट सबका अलग रहेगा। तो उस केस में, उस केस में आपको किस चीज का ध्यान रखना होगा, उस केस में आपको ध्यान रखना होगा कि डेवलपमेंट जो है, डेवलपमेंट एक ऐसी चीज है which is like a moving target, which is full of mix of developmental goals. सिर्फ इनकम एकमात्र डेवलपमेंटल गोल नहीं होता है। तो इस डेवलपमेंटल चैप्टर, डेवलपमेंट चैप्टर में ही आप वो देखते हैं कि क्या development, what development means, different people different developmental goal. What may be the development for one may not be the development for another, even it may be it, even it may be contradictory for the another person. ये चीज एक डेवलपमेंटल चैप्टर की, डेवलपमेंट चैप्टर की बेसिक एसेंस है। अब हाउ टू कंपेयर, अब देखो यहां पे एक चीज समझना होगा, जब सबके लिए डेवलपमेंट अलग-अलग होता है तो नेशन का डेवलपमेंट भी क्या होगा, ब्रॉडली बहुत अलग होगा। तो यहां पे पॉइंट ये आता है कि आप नेशंस को कैसे कंपेयर कर, कंपेयर करोगे, तो इनकम एक क्राइटेरिया होता है जिसकी मदद से नेशंस को कंपेयर किया जा सकता है। पर कैपिटा इनकम निकाली जाती है, पर कैपिटा इनकम चैप्टर में पढ़ते हो आप, पर कैपिटा इनकम क्या होती है, तो पर कैपिटा इनकम यानी कि ईच इंडिविजुअल की अर्निंग क्या है, तो total income of the country divided by the total population आपको पर कैपिटा इनकम मिलती है। पर कैपिटा इनकम का क्राइटेरिया कौन इस्तेमाल करता है, वर्ल्ड बैंक करता है। तो वो सारा चीजें आप यहां फैक्ट्स के रूप में भी देखने को मिलती है। इनकम के अलावा भी बहुत सारे क्या होते हैं, दूसरे क्राइटेरियाज होते हैं कंट्रीज को कंपेयर करने के, जैसे इंडिविजुअल का डेवलपमेंटल गोल इनकम के अलग, इनकम से अलग होता है। तो इनकम के अलावा क्या क्राइटेरिया होते हैं, तो हेल्थ, एजुकेशन वगैरह, और उस हिसाब से ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट वगैरह की बात की गई है चैप्टर में, ठीक है। तो ये चैप्टर का मैदान है इतना क्लियर।
ये चैप्टर का मैदान है और यहां पे चैप्टर में सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई है। लास्ट सस्टेनेबल डेवलपमेंट या फिर क्या कहेंगे हम, sustainability of development, sustainability of development, sustainability of development वाले टॉपिक की बात की गई है चैप्टर में। फाइन, आगे अगर बढ़े तो ये रहा सवाल यू वर्सेस मी, तैयार रहना। तो यहां पे आप जिसे देखेंगे तो what will be the aspiration of an educated urban unemployed youth. जैसे मैंने आपको बताया, हिंट दिया कि डेवलपमेंट का नोशन जो है इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करता है। देखो बहुत सारा पढ़ना है तो फटाफट से करते हैं, वैसे हमारी गाड़ी 10 मिनट लेट है नेटवर्क के कारण, ठीक है। तो क्या बताया गया है कि what will be the aspiration of an educated urban unemployed youth. Option are in front of you people. देखो क्या है, पोल आएगा तो an educated urban unemployed youth will aspire for better opportunities in agriculture. एक एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड यूथ जो है वो क्या करेगा, बेटर अपॉर्चुनिटीज की बात करेगा एग्रीकल्चर में। Support from government at every step in the life. And urban educated unemployed will aspire for good job opportunities where his education can be made use of, better facilities for recreation for his leisure time. The poll is in front of you. फटाफट से सेलेक्ट करो, you versus me और me versus me, क्या तय करना है आपको। तो इन दी चैट फटाफट से सेलेक्ट करेंगे आप। बहुत बढ़िया, तो जबरदस्त तरीके से ऐसा लग रहा है तैयारी पूरी है, जबरदस्त तरीके से ऐसा लग रहा है कि तैयारी पूरी है, बच्चों ने पोल दिया है। और 3 वोट फटाफट देना, 2 1, टाइम अप। देखो कितने आवर्स की क्लास नहीं है, जितना हमारे पास मटेरियल है पूरा कवर करेंगे। तो यहां पे सीधा क्लियरली दिख रहा है कि जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि हर इंसान का डेवलपमेंटल गोल अलग-अलग होता है। तो एक अर्बन एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड यूथ क्या एस्पायर करेगा कि उसके लिए अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज हो जहां वो अपने एजुकेशन का इस्तेमाल कर सके, तो उसका डेवलपमेंटल गोल ये होगा। और ओपनिंग जो करी है class 10 के बच्चों ने, तो 87% के साथ में एक नंबर, 75 से ऊपर तुम्हारा नंबर, 75 से नीचे मेरा नंबर, ठीक है। तो एक तेरा एक मेरा, फाइन, zero is to one score है। आगे बढ़ते हैं। तो अब देखो ये जो चैप्टर है मैंने आपको एक ब्रॉड आउटलुक दिया। अब चैप्टर में कीवर्ड्स है बहुत सारे, ये कीवर्ड्स आपके हो सकता है कि आपको ऑब्जेक्टिव में पूछते हैं या फिर हो सकता है सेक्शन बी में 2 नंबर में आ जाए, ठीक। तो सेक्शन बी में आ जाए या ऑब्जेक्टिव में आ जाए, किसी भी तरह से क्वेश्चन आ जाए, आपको ये ध्यान रखना है क्या कि इन कीवर्ड्स को कैसे अटेम्प्ट करना है। तो कीवर्ड्स में क्या क्या है, जैसे पर कैपिटा इनकम एक इंपॉर्टेंट कीवर्ड होती है, जो पर्सनली मुझे लगता है, क्या लगता है कि बहुत सारे बच्चों को ये दिक्कत है कि लॉन्ग आंसर तो लिख देते हैं, शॉर्ट आंसर में प्रिसाइज लिखते नहीं आता है, इजंट it? कितने लोगों को ऐसा लगता है?
चीटिंग मत करना यार, देखो हाँ चीटिंग मत करना, कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि चीटिंग मत करना। तो कितने बच्चों को ऐसा लगता है कि शॉर्ट आंसर में प्रिसाइज लिखने में दिक्कत जाती है, लॉन्ग आंसर तो लिख देते हैं। तो प्रिसाइजली मैंने आपको यहां पे सारा सब कुछ दिया है, ठीक है। तो ये सारा कंटेंट आपको Telegram चैनल और Unacademy ऐप के कम्युनिटी सेक्शन पे मिल जाएगा पीडीएफ सेशन के बाद में, ठीक है। तो पर कैपिटा इनकम की अगर हम बात करें तो पर कैपिटा इनकम क्या है? The per capita income is the total income of the country, ठीक है, divided by its total population, it is called also called the average income. एक फैक्ट जो आपको ध्यान रखना है कि पर कैपिटा इनकम को एवरेज इनकम भी कहा जाता है, इंपॉर्टेंट चीज। दूसरा, दूसरा इस चैप्टर में जो शॉर्ट आंसर बन के आने की पॉसिबिलिटी रखता है, कीवर्ड टाइप क्वेश्चन जो है वो है वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट। अब देखो इस चैप्टर में आपको ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट और वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट दो चीजें दी हैं। तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट क्या होता है? ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट एक होलिस्टिक व्यू लेता है जिसमें इनकम के अलावा दूसरे क्राइटेरिया का भी इस्तेमाल किया जाता है। और वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट क्या होता है, और ये प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं, पर कैपिटा इनकम क्या होता है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट क्या होता है, ठीक है। तो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट क्या है? रिपोर्ट जो किसके द्वारा लाई गई है? वर्ल्ड बैंक के द्वारा। ये रिपोर्ट जो रहती है इसमें कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है on the basis of per capita income. Per capita income के हिसाब से कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है, ठीक है। According to this report countries are classified as developed और डेवलपिंग। कंट्रीज को डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज की कैटेगरी में क्लासिफाई किया जाता है। समझ में आया? कंट्रीज को डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज की कैटेगरी में क्लासिफाई किया जाता है। And here is the question for you people, आपको बताना है, बताओ। देखो ब्लूप्रिंट जैसा कुछ नहीं है, क्वेश्चन आपको ये बताना है कि India lies in which category, India lies in which category, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट के बाद में इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। अब इस चैप्टर में जैसे अगर आप देखेंगे तो आपको चार्ट दिए गए हैं, टेबल दिए गए हैं। उन टेबल्स में आपको क्या देखने को मिलता है कि बहुत सारा ऐसा डेटा है, बहुत सारा ऐसा डेटा है जो, जैसे कंट्रीज को आप इनकम के अलावा, स्टेट्स को आप इनकम के अलावा दूसरे क्राइटेरियाज पे कंपेयर कर रहे हैं। और वो दूसरे क्राइटेरियाज क्या है स्टेट्स को कंपेयर करने के, तो दूसरे क्राइटेरियाज में जैसे आपका इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट आ गया, लिटरेसी रेट आ गया। तो वो जो एक एक शब्द है ना, वो एक एक शब्द इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। डेवलपिंग कंट्री नहीं, अरे वर्ल्ड डेवलप, देखो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में तीन कैटेगरीज दी गई है आपकी बुक में, ठीक है। तो जैसे क्या है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट के हिसाब से लो मिडिल इनकम ग्रुप की कैटेगरी में आता है इंडिया, ये ध्यान रखना, ठीक है। लो रिच कंट्रीज और पुअर कंट्रीज तो हम बातचीत में बोल रहे हैं, लेकिन वो जो पैराग्राफ है आपका कौन सा वाला, जैसे अगर आप देखेंगे क्या कि, uh, how to compare different countries वाला पेज है आपका, उस पेज में लास्ट पैराग्राफ जो है, लास्ट पैराग्राफ में पैराग्राफ पढ़ोगे ना तो world development report is brought by World Bank, ठीक है, which compares countries into different classification, right, वो वाला वहां पे लो इनकम ग्रुप, ठीक है, लो मिडिल इनकम ग्रुप दिखेगा, लो मिडिल इनकम ग्रुप में इंडिया आता है, ठीक है। हाँ, तो हम जो बात कर रहे थे कि एक एक छोटे छोटे शब्द ध्यान रखना, जैसे इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट क्या है, तो ये इंडिकेट करता है number of children that die before the age of 1 year as a proportion of 1000 live children born in that particular year, ठीक है। 1000 लाइव Children born in that particular year, वो आपको क्या देता है? इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। मतलब कि हजार बच्चों ने अगर जन्म लिया तो उन हजार बच्चों में से कितने बच्चों ने अपना एक साल बनाने से पहले उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये डायरेक्ट आंसर मिल गया आपको इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट का। वैसे ही आप देखोगे तो क्या है, हेल्थ वाले क्राइटेरिया में एक और चीज आती है लिटरेसी रेट। ये लिटरेसी रेट भी शॉर्ट क्वेश्चन में बन के आ सकता है। तो लिटरेसी रेट क्या होता है, देखो, it measure the proportion of literate population in seven and above age group. सात और सात से अबव वाली एज ग्रुप में कितने बच्चे ऐसे हैं जो पढ़ना पढ़ना या फिर लिखना जानते हैं किसी एक भाषा को, ठीक है। तो it signifies how much population can read and write, ये लिटरेसी रेट होता है। लिटरेसी रेट से आपको ये पता चलता है, समझ में आया? लिटरेसी रेट से ये पता चलता है। आगे देखें तो नेट अटेंडेंस रेशियो, ये सारे कीवर्ड्स बता रहा हूं जो जो कीवर्ड्स लिखे हैं बुक में। क्या नेट अटेंडेंस रेशियो क्या होता है? तो it is the total number of children of the age group 14 to 15 attending the school as a percentage of total number of children in the same age group. तो 14 से 15 साल के एज ग्रुप में, जैसे कंट्री में मान लो कंट्री में 1000 बच्चे हैं, अब उन 1000 बच्चों में से क्या है, मतलब पूरे 1000 बच्चे 14 से 15 साल के एज ग्रुप में है, एक एग्जांपल दे रहा हूं। तो 14 से 15 साल के एज ग्रुप में जो 1000 बच्चे हैं उनमें से कितने बच्चे स्कूल जा रहे हैं, ठीक है, मान लो 900 बच्चे स्कूल जा रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे कि 90% नेट अटेंडेंस रेशियो है, समझे? तो ये नेट अटेंडेंस रेशियो ध्यान रखना, ठीक है, नेट अटेंडेंस रेशियो कहा जाता है। फिर उसके बाद आगे बढ़े अगर तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी एक हेल्थ का इंडिकेटर है, ठीक। लाइफ एक्सपेक्टेंसी में आपको क्या पता चलता है? लाइफ एक्सपेक्टेंसी से आपको यह पता चलता है कि average number of year which a person is going to live, एक आम आदमी कितने सालों तक जीने वाला है, वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी बताती है आपको। तो life expectancy at birth means, as the name suggests, average expected length of life of a person at the time of birth, ठीक है। पैदा होते ही हम क्या बोलते हैं कि एक एवरेज ह्यूमन बीइंग कितना लाइफ जीने वाला है ऑन एन एवरेज, वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशियो बताता है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशियो बताता है। आगे human development report, human development report क्या होता है कि ये एक होलिस्टिक व्यू है। जैसे हमने वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट देखा तो जो आपको क्या देता है, जो आपको वर्ल्ड बैंक के द्वारा पब्लिश किया जाता है, जो इनकम के बेसिस पे कंट्रीज को कंपेयर करता है। और ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है तो वो क्या करता है, ये रिपोर्ट जो है तो यूएनडीपी के द्वारा पब्लिश की जाती है, जो कंट्रीज को कंपेयर करता है पर कैपिटा इनकम के बेसिस पे। पर कैपिटा इनकम के बेसिस के साथ साथ इसमें क्राइटेरिया क्या है, एजुकेशन और हेल्थ भी है। तो हेल्थ और एजुकेशन इन दोनों क्राइटेरिया पे जो कंट्रीज को कंपेयर करता है, हेल्थ, एजुकेशन और पर कैपिटा इनकम, मतलब ये और होलिस्टिक है। अब सवाल आपसे, यूएनडीपी मतलब सॉरी आंसर दे दिया मैंने, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है ये किसके द्वारा पब्लिश की जाती है? तो यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा, ठीक है। Human development report United Nations development programme के द्वारा पब्लिश की जाती है।
पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो फूड सिक्योरिटी सिस्टम है ये, ठीक है। अब जैसे हम क्या देख रहे हैं कि income can not give us all what we require, हमें कुछ फैसिलिटीज पब्लिक फैसिलिटीज के फॉर्म में एंजॉय करना पड़ती है, जैसे सेफ एनवायरनमेंट हो गया, सिक्योरिटी हो गया। तो उसी पब्लिक फैसिलिटी में एक चीज क्या है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का भी कीवर्ड आपकी बुक में दिया है, जो क्या बताता है, जो ये बताता है कि गवर्नमेंट के द्वारा पब्लिक सिक्योरिटी सिस्टम स्टैब्लिश किया गया है, जो सारे एसेंशियल आइटम्स को सब्सिडाइज रेट पे देता है। सब्सिडाइज रेट मतलब क्या है कि अगर गेहूं 20 रुपए किलो मार्केट में है तो गरीब व्यक्ति तक गेहूं 2 रुपए किलो मार्केट में पहुंचेगा और 18 रुपए कौन बियर करेगा, सरकार। तो ये पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है। समझ गए? आ जाओ अगला सवाल। अब अभी मैंने आपको इतनी सारी चीजें बताई, ये फैक्ट्स बताए कि हाँ ये ये कीवर्ड्स हैं जो क्वेश्चन में इस चैप्टर से क्वेश्चन बन के आ सकते हैं। तो आपके सामने एक सवाल ये रहा, पोल आएगा, the average income of a person is called. एक इन, एक इंसान की एवरेज इनकम को आप क्या कहेंगे, दिस इज द क्वेश्चन। बहुत अच्छे से समझना, मैंने आपको बताया था कि एवरेज इनकम क्या होता है, ठीक है। एवरेज इनकम क्या कहलाएगा, कैसे निकालते हैं average income, total income divided by the total population, ठीक है। फटाफट से poll in the chat, one is to zero score है, वेरी गुड, शाबाश। देखो क्या होता है ना कि इस चैप्टर में आप पढ़ते हैं, कहीं ना कहीं आपको टोटल इनकम भी जानने को मिलती है, कहीं ना कहीं आपको पर कैपिटा इनकम भी जानने को मिलती है। दो शब्द आपने इस चैप्टर में पढ़े हैं। अब एवरेज इनकम को आप टोटल इनकम कहोगे या पर कैपिटा इनकम कहोगे, ये एक डिबेटेबल इशू है। काफी सारे बच्चों ने वोट डाल दिया है, तो दोनों में डिफरेंस क्या होता है मैं बताता हूं, ठीक है। एक बार हम आंसर बता दें, उसके बाद में टाइम अप करेंगे। 3 2 1 टाइम अप, ठीक है। तो स्कोर जीरो इज टू वन था, स्कोर उठ के चले आएगा जीरो इज टू टू पे। बहुत बढ़िया। अब जैसे अगर आप यहां देखोगे तो यहां आपको क्या देखने को मिल रहा है कि per capita income is the right answer. Total income क्यों नहीं होगा? क्योंकि टोटल इनकम क्या है, कंट्री की टोटल पॉपुलेशन को जोड़ दिया जाए, टोटल पॉपुलेशन कितना पैसा कमा रही है उसको जोड़ दिया जाए, तो ये आपको टोटल इनकम मिलेगा। लेकिन per capita income is something different. क्या है कि पर कैपिटा इनकम में आप देख रहे हैं total income divided by the total population, तो उससे आपको इंडिविजुअल का मिल रहा है, हर एक इंडिविजुअल ऑन एन एवरेज कितना कमा रहा है, तो ऑन एन एवरेज इंडिविजुअल कितना कमा रहा है वो आपको पर कैपिटा इनकम कहलाता है। और टोटल इनकम क्या है, टोटल इनकम मतलब कि कंट्री की टोटल पॉपुलेशन की इनकम, उसको आप डिवाइड नहीं कर रहे हैं। और जब डिवाइड नहीं कर रहे हैं तो कंट्री के पॉपुलेशन साइज वेरी करेंगे। चाइना की पॉपुलेशन अलग है, स्विट्जरलैंड की अलग है, तो चाइना की पर कैपिटा इनकम और स्विट्जरलैंड की पर कैपिटा इनकम में डिफरेंस आएगा, क्योंकि, और टोटल इनकम में भी डिफरेंस आएगा। क्यों? क्योंकि चाइना में इतने सारे लोग मिलकर कमा रहे हैं और स्विट्जरलैंड में उतने कम लोग मिलकर कमा रहे हैं, ठीक है। तो ये केस रहेगा। कौन जीता इसमें? 90 के ऊपर गया था क्या?
90 के ऊपर गया था, ठीक है, दो नंबर दिए तुम्हें, तो 90 के ऊपर गया था तो इस, इस सेंस में तुम लोगों को यहाँ पे दो नंबर मिल जाएंगे, मतलब तीन हो जाएगा, थ्री जीरो टू थ्री। आज मुझे लग रहा है आज फुल फॉर्म में है टीम, ठीक है, लेट्स सी, आगे बढ़ते हैं। लिटरेसी रेट, अगला सवाल, मैंने जितने अभी कीवर्ड समझाए उनके हिसाब से क्वेश्चन बताना। Literacy rate measures the proportion of literate population in the age group of, जिसने बहुत अच्छे से आगे एक्सप्लेनेशन सुना उसको आंसर बन जाएगा। पोल इन द चैट, तुरंत पोल आएगा और तुरंत आंसर मिलेगा आपको। लैग हो रहा है क्या? ठीक है, तो यहां पे क्या होगा आंसर? लिटरेसी रेट क्या दर्शाता है? लिटरेसी रेट क्या दर्शाता है? The it measures the proportion of literate population. ठीक है, आपकी पॉपुलेशन में लिटरेट, लिटरेट लोगों की जनसंख्या कितनी है वो लिटरेसी रेट से पता चलता है। पॉइंट यहां पर यह है, पॉइंट यहां पर क्या है, पॉइंट यहां पर यह है कि कितने एज ग्रुप को आप बेंचमार्क लेके चलते हैं। ठीक है, चीटिंग नहीं, देखो चीटिंग करोगे तो भैया हमारे बेंचमार्क बढ़ा देता हूं मैं, तुम्हारे 80 कर देता हूं, बोलो है मंजूर? बेंचमार्क बढ़ा के 80 कर दिया जाएगा ऐसे में। ठीक है, 3 2 1 टाइम अप। 15,000 बच्चे बैठे हैं तो वोट भी 15,000 डलना चाहिए। Each and everyone should participate in the questions. ठीक है, तो the right answer is 7 and above. ठीक है, तो लिटरेसी रेट में आप 7 एंड अबव का एज ग्रुप देखते हैं तो यहां पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, अ, 7 हो जाएगा और स्कोर हो जाएगा जीरो टू फोर। आज मेरा खाता खुलेगा कि नहीं? आ जाओ, अब इस चैप्टर में अगली चीज क्या देखना है आपको, देखो मैं बता रहा हूं। नंबर्स नहीं आएंगे एग्जाम में, नंबर्स नहीं आएंगे, बिल्कुल नहीं आएंगे नंबर्स, लेकिन एक रेफरेंस के तौर पे ये जो टेबल्स हैं तो ये ध्यान रखना, जैसे हरियाणा है तो हरियाणा पर कैपिटा इनकम में सबसे आगे है जितने स्टेट दिए थे। ठीक है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट के नंबर्स आएंगे क्या, तो नंबर्स कभी फैक्ट नहीं पूछेगा CBSE, ये नहीं चेक करना चाहेगा कि कितने रट्टू तोता हो आप। पॉइंट ये होता है कि आप कितना समझ पा रहे हो, तो आपको यही देखना होगा क्या कि नंबर्स के अलावा जैसे अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आपको समझ में आएगा कि हरियाणा, केरला, बिहार जो है तो पर कैपिटा इनकम में तो हरियाणा आगे है, लेकिन when it comes to infant mortality rate तो केरला उससे बेहतर है। ठीक है, when it comes to literacy rate Kerala उससे बेहतर है, नेट अटेंडेंस रेशियो की अगर बात करें तो केरला उससे बेहतर है। और यही मैं आपसे कह रहा था कि ncert में मार्क कर लेना कि नीचे जो 3 पॉइंट दिए हैं इनके शॉर्ट ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बन के आने के, वेरी शॉर्ट आंसर बन के आने के चांसेस पूरे पूरे होते हैं। समझ में आया? तो ये चीज ध्यान रखिएगा, इस, इस चैप्टर से ये वाले बॉक्स जरूर विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। The cause of infant mortality rate is, infant mortality rate क्या होता है अभी हमने डेफिनेशन पढ़ी, रिकॉल भी होता जाएगा, टेस्ट भी होता जाएगा। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट का मतलब सिंपल ये होता है कि the number of children dying before the completion of 1 year out of the proportion of 1000 live children born in that particular year. तो अब आपको बताना है कि वो तो डेफिनेशन समझ में आ गया, हमने पढ़ लिया, अब क्वेश्चन ऐसे ही ट्विस्टेड आएंगे, जरूरी नहीं कि हर जो चीज हम पढ़ के जा रहे हैं वैसा सीधा क्वेश्चन आए, कभी ट्विस्ट करके आएगा कि कॉज क्या हो सकता है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट का। जैसे हमने देखा केरला में इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कम है, लेकिन बिहार में और हरियाणा में ज्यादा है, तो क्यों है? पॉइंट इज दिस. क्वेश्चन आया आपके सामने, पोल आया इन दी चैट, फटाफट से सब पार्टिसिपेट करो क्वेश्चन में। देखो क्या है, inadequate health facilities, lack of infrastructure facilities, lack of awareness, both A and B. बताओ, इनएडिकेट हेल्थ फैसिलिटीज, हाँ जी यहां कंफ्यूज हो गए। बताओ बताओ, what do you guys think? मेरा खाता यहां खुलेगा। कितने बच्चों को लग रहा है सिर्फ ए है? देखो infant mortality rate, infant mortality rate किससे जुड़ा हुआ है? बच्चों की मृत्यु से। अब बच्चों की मृत्यु का कारण क्या हो सकता है एक साल कंप्लीट करने से पहले? हेल्थ फैसिलिटीज की कमी, ठीक है। उसी के साथ साथ में दूसरा कारण यह भी हो सकता है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर ही ना हो, जैसे हॉस्पिटल्स ना हो, ठीक, आपके पास में इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे आंगनवाड़ियां वगैरह ना हो, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। और ऑप्शन में जब बोथ ए एंड बी दिया है तो फिर आप दोनों को साथ में ले सकते हैं। मतलब प्रोबेबिलिटी ये है ना कि दूसरा पॉइंट भी इंफ्लुएंस करेगा। अगर सिर्फ इनएडिकेट फैसिलिटी ऑफ हेल्थ रहता तो तो हम ए ही लगाते, समझ में आया। लेकिन अब क्या, मतलब अगर ए एंड बी नहीं होता तो, तो ऐसे क्वेश्चन ध्यान रखना, हमेशा एक स्कोप रहेगा, हमेशा एक स्कोप रहेगा आपको आंसर को क्या करने का, आंसर को एनालाइज करने का कि अगर कोई ऑप्शन है और उसके साथ में बोथ ए एंड बी दिया है तो we would, we would go with it. हाँ मिलना चाहिए, जरूरी नहीं कि ए एंड बी दिया तो जाना ही जाना है, लेकिन अगर थोड़ा भी ओवरलैप हो रहा है आपका आंसर ऑप्शंस तो आप लगा सकते हो, ठीक है। तो D is the right answer, लेकिन इस पे नंबर मेरे बड़े हैं, ठीक है, तो तैयार रहना, नंबर मेरे बड़े हैं। वन इज टू फोर है स्कोर। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल लो। पीडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? ठीक है, मैं कुछ नहीं बता रहा हूं, मैंने हिंट दे दिया था जब शॉर्ट आंसर बताए थे। पीडीएस का फुल फॉर्म, तो इस चैप्टर से इतने ही आपको फैक्ट्स ध्यान रखना है। 17 के, ये तो कम है, हमें बहुत दूर तक जाना है अभी, तो 50 के तक ले जाएंगे। चलो तो यहां देखो क्या है पीडीएस का फुल फॉर्म, आ गया आपके सामने पोल आ गया होगा आई गेस, पीडीएस, ओके। तो यहां जैसे अगर आप देखोगे तो क्या है पीडीएस का full form? Public distribution system, public development system, public division system, public discussion system. इसमें अगर आप लोगों ने 90 से ऊपर ले गए तो आपको 2 नंबर। देखो स्टार्टर पैक है, धीरे धीरे छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, लेकिन बस वो ये है कि कितना कंसाइंस से आप पढ़ रहे हो, कितना ध्यान रख के पढ़ रहे हो, उस चीज पर बेस्ड है क्वेश्चंस। फाइन, चलो 3 2 1, टाइम अप। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बताया था मैंने कि पब्लिक फैसिलिटीज जो होती है, पब्लिक फैसिलिटीज जो हम इन जनरल साथ मिलकर एंजॉय करते हैं, तो वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, और गवर्नमेंट कैसे पब्लिक फैसिलिटीज प्रोवाइड करती है, तो गवर्नमेंट पब्लिक फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के रोल पे जैसे राशन शॉप्स वगैरह चलाती है वो। और केरला में जैसे एक फैक्ट चैप्टर में दिया है कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के इंप्रूव होने में पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का एक बहुत बड़ा और बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है, तो पीडीएस ये वाला पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अब आ जाओ इस चैप्टर में बहुत सारे ये जैसे पीडीएस से कहा है ना, तो इस चैप्टर से एक एक पार्ट ये भी बनता है कि अलग अलग एक्सपेंड करने को आ जाते हैं। जैसे UNDP can be extended as United Nations Development Programme, ध्यान रहेगा। कितने लोगों को सारे ध्यान थे बताना चैट में। हाँ, फिर एचडीआर को एक्सपेंड कैसे किया जा सकता है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट की तरह। एचडीआर क्या है, तो जो यूएनडीपी की रिपोर्ट होती है, फॉर एग्जाम्पल आप सबने एग्जाम दिया, आपके एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली बॉडी थी आपकी CBSE, CBSE ने रिपोर्ट कार्ड दिया तो वो क्या हो गया एचडीआर, मतलब आपका रिपोर्ट कार्ड जैसे। तो वैसे यूएनडीपी वो बॉडी थी जो क्या करती है, एनालाइज करती है पर कैपिटा इनकम और पर कैपिटा इनकम के साथ में एजुकेशन और हेल्थ के बेसिस पर और रिपोर्ट बनाती है, तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। और जब क्या होता है कि उस रिपोर्ट के हिसाब से कंट्रीज को रैंक दी जाती है तो वो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कहलाता है। ठीक है, जब कंट्रीज को क्या किया जाता है, रैंक किया जाता है, तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कहलाता है। समझ में आया? ये छोटे छोटे मतलब ये ये ऐसा कह सकते हैं एक्रोनिम्स आ जाएंगे एक्सपैंड करने को, तो ध्यान रखिएगा। बीएमआई एक चीज होती है जो कि एक बॉक्स में दिया है, लेकिन फैक्ट है तो मैं इसके लिए बता रहा हूं क्योंकि आज के सेशन का ऑब्जेक्टिव है कि सारे कोने कोने से फैक्ट उठा लें। बीएमआई क्या है, तो body mass index. Body mass index कैसे निकाला जाता है पता है ना, तो weight of the person in KG, weight in KG और उसको डिवाइड किया जाता है वेट इन केजी को किससे, वेट इन केजी को डिवाइड किया जाता है हाइट इन मीटर स्क्वायर से, height in H I G H T, height in metre square, metre square से क्या किया जाता है, डिवाइड किया जाता है। ओके सुनो, तुम 17 के और 18 के में मत उलझो, इधर ध्यान दो। मैंने बोला हम तो बहुत दूर तक जाएंगे। फाइन, आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़े तो body mass index, body mass index, body mass index हो गया। बॉडी मास इंडेक्स से क्या पता चलता है कि whether a person is nourished, under nourished और ओवरवेट। ठीक है, तो ओवरवेट कब होता है, जब वो 25 से ऊपर उसका पैरामीटर जाता है, और वो अंडर नरिश्ड कब होता है, जब उस 18 से कम उसका बीएमआई निकलता है, और 18 से 25 के बीच में वो इंसान क्या रहता है, फिट एंड फाइन नरिश्ड रहता है। ठीक है, चलो पीडीएस, अगला सवाल, पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो ये ध्यान रखिएगा, जो अभी क्वेश्चन आया था जिसमें तुम लोग जीते हो हारे हो, पीडीएस वाले क्वेश्चन में कौन जीता था, one is to five. Okay okay, हो जाता है कभी बड़े बड़े लाइव सेशन में छोटी छोटी गलतियां हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। तो अब all important points from this chapter अगर हम बात करें तो ये आपको ध्यान रखना है, जैसे different person can have different developmental goals, and second चीज क्या है, what may be the development for one may not be the development for other, it may even be destructive for other. और एक क्वेश्चन बनता है बार बार कि how different people can have different developmental goals. ठीक है, एग्जाम्पल डैम वाला ध्यान रहेगा इस चैप्टर से, ये चीज है। मैं टचअप देते चल रहा हूं, आखिरी टचअप है कि हाँ ये चैप्टर में हमें ये ध्यान है कि नहीं। For development people look at a mix of goal, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस चैप्टर में।
Look for development people look at a mix of goal से क्या तात्पर्य होता है कि लोग जो है डेवलपमेंट में सिर्फ ये नहीं देखते कि more income, security, safety, distance from home, ये सारे एस्पेक्ट्स भी देखता है इंसान जब बात होती है किसकी, जब बात होती है आ, किस चीज की, जब बात होती है गोल्स की। समझ में आया? अगला क्या है, it is very important to keep in mind that different persons could have different as well as conflicting notions of a country's development. ठीक है, तो अब यहां पे क्या देखना है आपको कि it is very important to keep in mind कि जब हम कंट्री के डेवलपमेंट की बात करते हैं, जब इंडिविजुअल के डेवलपमेंटल गोल अलग हो सकते हैं तो कंट्री के भी डेवलपमेंटल गोल अलग होंगे, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। ठीक है, फॉर कंपेयर, और जब सारी कंट्री के डेवलपमेंटल गोल अलग अलग, and the example comes over here, जब सारी कंट्री के डेवलपमेंटल गोल अलग हैं, पाकिस्तान के लिए डेवलपमेंटल गोल मतलब क्या, तारों के नीचे से इंडिया में घुस जाना, इंडिया का डेवलपमेंटल गोल क्या है, चांद तक जाना। तो जब डेवलपमेंटल गोल हर कंट्री का अलग हो सकता है तो हम कैसे कंपेयर करें, तो इसीलिए हम इनकम को एक क्राइटेरिया लेके चलते हैं, वो वाला वो वाला पूरा टॉपिक ध्यान रखना है यहाँ पे। ठीक है, तो अब क्या सिर्फ इनकम एकमात्र डेवलपमेंटल गोल होगा या फिर कंपेयर करना कंट्रीज को इनकम के बेसिस पे सही होगा? तो आप क्या बोलोगे, नहीं। क्यों? क्योंकि आपको देखने को मिलता है कि मनी जो हमारी पॉकेट में है, ठीक है, it can not buy all the goods and services. ठीक है, इसके लिए हम प्रेफर करते हैं कि कुछ पब्लिक गुड भी हो और वो पब्लिक गुड को इंश्योर करने के लिए गवर्नमेंट फैसिलिटीज प्रोवाइड करती है, जैसे पीडीएस वगैरह। Fine, world development report world bank के द्वारा आती है। India comes in the category of low middle income countries, ध्यान रखिएगा। और एवरेज इनकम से कंट्रीज को कंपेयर जरूर किया जाता है, लेकिन एवरेज इनकम की एक लिमिटेशन होती है। And what is that limitation? Average income की वो लिमिटेशन क्या होती है, this is the question. Average income से कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है और उसकी लिमिटेशन ये होती है कि वो एवरेज इनकम डिस्पैरिटीज को हाइड कर देता है। मतलब कि अगर मान लो क्या है, आ, किसी एक कंट्री में एक इंसान सौ रुपए कमा रहा है और बाकी सब दस दस रुपए कमा रहे हैं, चार लोग, लेकिन जब आप एवरेज इनकम निकालोगे तो क्या होगा, एवरेज इनकम सबके बराबर आएगी, वो जो डिस्पैरिटीज है सौ और दस वाले के बीच में, वो डिस्पैरिटीज छुप जाती है एवरेज इनकम से, ये उसकी लिमिटेशन है। समझ में आया? ये उसकी लिमिटेशन है। चलो, उसके अलावा एक और चीज जो है फैक्ट के रूप में ध्यान रखिएगा, फैक्ट के रूप में ध्यान रखने वाली एक और चीज क्या है कि इंडिया की एचडीआई रैंक जो है 130, इन दी चैट एक बार हो जाए, इंडिया की एचडीआई रैंक जो आपकी लेटेस्ट ncert में जैसे जो डेटा दिया है 2019 का डेटा दिया है, तो 2019 के डेटा के हिसाब से आपको जो पूछा जाएगा अगर रेयरेस्ट केस में, तो वो ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये कंपैरेटिव डेटा जो बताएगा तो इसमें भी जैसे नीचे एचडीआई क्या है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है, पर कैपिटा इनकम क्या है, तो ये फैक्ट्स नीचे के ध्यान रखिएगा। सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट वाला जो टॉपिक है उसमें से अगर कुछ आता है इंपॉर्टेंट तो सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट वाले चैप्टर से ये वाला पार्ट रहेगा एक, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि we need to cut down the time, क्यों? क्योंकि एक घंटे में अगर एक चैप्टर होगा हमारा तो ऐसे तो हम 21 चैप्टर में 21 घंटे लग जाएंगे, ठीक है। चलो, we need to be ठीक है, स्विफ्ट, थोड़ा सा स्विफ्ट होना पड़ेगा। समझ में आया? तो इस चैप्टर में इतना है बस। सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी, आ जाओ सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी पे आते हैं, दूसरे चैप्टर पे जंप मारते हैं। अगले चैप्टर में से आपको क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखना है, एक स्नैप रिकैप देता हूं। तो इस चैप्टर में आपको क्या बताया गया है, अलग अलग सेक्टर्स बताए गए हैं। On the basis of raw material primary, secondary, tertiary chapter है, सेक्टर है। On the basis of working condition पे ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर है। On the basis of ownership पे पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर है। ठीक है, अब यहां पे सवाल आता है अगला क्या कि on the basis of raw material जो है, on the basis of raw material आप पब्लिक, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर को क्लासिफाई कर रहे हैं। तो इन तीनों सेक्टर को क्लासिफाई करने के बाद आप इंडिया की कहानी पढ़ते हैं चैप्टर में, तो जिसमें आपको पता चलता है क्या है कि इंडिया में टर्शरी सेक्टर में बहुत ज्यादा ग्रोथ हुई है, लेकिन ठीक है सिमिलर शिफ्ट इन एम्प्लॉयमेंट नहीं हुआ है। तो वो एम्प्लॉयमेंट क्यों नहीं हुआ, उसके पीछे के कारण क्या है, reason, what are the reasons behind disparity. ठीक है, how to create more employment, तो और ज्यादा से ज्यादा एम्प्लॉयमेंट कैसे क्रिएट की जा सकती है, किसमें ज्यादा से ज्यादा एम्प्लॉयमेंट कैसे क्रिएट की जा सकती है, पब्लिक कह सकते हैं प्राइमरी सेक्टर में, या फिर जो डिस्पैरिटी उसको कैसे खत्म किया जा सकता है। तो चैप्टर में एक्सप्लेनेशन वाले पार्ट पे ये वाला पार्ट बड़ा है। ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड में आपको सिंपल दो क्लासिफिकेशन और उसके बाद में कैसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है वर्कर्स को वो बताया गया है। और ओनरशिप के बेसिस पे जो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर होते हैं तो उसमें यह पूछा गया है, ये बताया गया है कि पब्लिक सेक्टर की इंपॉर्टेंस क्या है। इतना चैप्टर है आपका ये, ठीक है, ये चैप्टर की रूपरेखा है पूरी। आगे बढ़े तो पहला सवाल ये रहा, चलो देखते हैं स्कोर क्या है। वन इज टू फाइव था, अगर इसमें 90 से ऊपर जाएगा, 90 से ऊपर जाएगा तो दो नंबर मिलेंगे आपको, ठीक है। तो sector in sector is categorized based on the ownership of activity. The main driving force of this sector is profit. Main driving force जो इस सेक्टर का वो क्या है, प्रॉफिट है। बताइए, sector is categorized based on ownership of activities, ownership के बेसिस पे उसको कैटेगराइज किया गया है, ठीक है। और मेन ड्राइविंग फोर्स प्रॉफिट होता है। बताओ, what do you guys think, क्या लगता है आपको, what do you guys think? 85, 82% बच्चे, बढ़िया। देखो 17,000 प्लस बच्चे हैं, तो I want कि एटलीस्ट 15,000 तो वोट करें। If you will not vote फिर कैसे काम चलेगा? तो मतलब फिर तो तुम कहानी सुन रहे हो बस, पार्टिसिपेट करो, पार्टिसिपेशन इंश्योर करना है। जीतना और हारना मायने नहीं रखता, मायने रखता कि आप खेलो, जी लगा के खेलो गेम में, ठीक है। तो यहां पे 3 2 1 टाइम अप, टाइम अप करेंगे। देखो राइट आंसर क्या है, ड्राइविंग फोर्स होता है प्रॉफिट, ओनरशिप के हिसाब से क्लासिफिकेशन में क्या है, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी तो होगा नहीं, ओनरशिप के हिसाब से तो पब्लिक और प्राइवेट होता है। अब पब्लिक का मोटिव सर्विस मोटिव होता है, प्राइवेट का मोटिव होता है प्रॉफिट मोटिव। तो private sector C is the right answer, जो कि, जो कि कितने परसेंट बच्चों ने सही आंसर दिया है, सी।
ठीक है, चीटिंग तो मत करो यार। ठीक है, सी मात्र 78% बच्चों ने नंबर काट लिया जाए इसमें तो तुम्हारा 80% बेंचमार्क रख दे क्या, what do you guys से। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे अगर आप देखोगे तो वन इज टू सिक्स हो गया स्कोर। बेंचमार्क हटा के अब हम क्या कर देंगे, बेंचमार्क हटा के अब हम 80 कर देंगे। आगे बढ़ते हैं, ऑल इंपॉर्टेंट की टर्म्स। तो इस चैप्टर के सारे की टर्म्स समझ लो फटाफट। इंटरमीडिएट गुड्स एक इंपॉर्टेंट की, की टर्म है। इंटरमीडिएट गुड क्या होते हैं, तो वो गुड्स जो क्या किए जाते हैं, देखो इस सेशन का ऑब्जेक्टिव है कि शॉर्ट में क्रिस्प में आपको सारी चीजें बताते चलूं, ये सारे नोट्स ले लेना तो आपको आंसर एज इट इज लिखने में दिक्कत नहीं जाएगी। ठीक, अब क्या है कि intermediate goods are those goods which are used as raw material और intermediate product in the production process of final goods. ठीक है, एग्जांपल जैसे कॉटन इंटरमीडिएट गुड है, गुड्स की कैटेगरी में आएगा जब शर्ट बन रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, दूसरा जीडीपी। जीडीपी क्या होता है, तो GDP is the calculation of total production in country within a time period, normally a year होता है, और it, it is the calculation of values of all final goods and services within a year. ठीक है, तो तीनों ही सेक्टर में जो final goods and services produce हुए हैं उसका कैलकुलेशन होता है जीडीपी। समझ में आया, उसका कैलकुलेशन होता है जीडीपी। इंटरमीडिएट गुड्स को क्यों इंक्लूड नहीं करते इन दी चैट, आंसर हो जाए फटाफट। Why do you not include the value of the intermediate goods in GDP? Intermediate goods की वैल्यू क्यों इंक्लूड नहीं की जाती जीडीपी में? This is the question. ठीक है, अंडर एम्प्लॉयमेंट एक तीसरा कंसेप्ट है जो कीवर्ड के फॉर्म में पूछा जाता है इस चैप्टर से बहुत बार बार। तो अंडर एम्प्लॉयमेंट क्या जाएगा, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट भी कहा जाता है अंडर एम्प्लॉयमेंट को, ध्यान रखिएगा। ये एक ऐसा टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट है जो कि हिडन है, ठीक है, where a person is seen to be working but he or she is not working up to his or her full potential. आपको इंसान काम करता हुआ दिख रहा है लेकिन वो अपनी फुल पोटेंशियल पे काम नहीं कर रहा है। This is the case for under employment, this is the case for under employment. आगे बढ़ते हैं, अंडर एम्प्लॉयमेंट के बाद में अगली चीज क्या है, अंडर एम्प्लॉयमेंट के बाद में अगली चीज है मनरेगा, एमजी नरेगा जिस तरह से बोलते हो आप। तो मनरेगा क्या है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act 2005। ठीक है, ये क्या है, एक लॉ है जो इंप्लीमेंट करता है राइट टू वर्क। ऑब्जेक्टिव क्या है इस एक्ट का, सिंपल सा कि एटलीस्ट 100 डेज की गारंटीड एम्प्लॉयमेंट दिया जाए हर फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है, हर हाउस होल्ड को जो काम करना चाहता है उसे, और जो बेरोजगार है। फाइन, तो मनरेगा के ऊपर 5 नंबर का क्वेश्चन, मनरेगा के ऊपर 3 नंबर का क्वेश्चन, मनरेगा पे हर सेंस का क्वेश्चन आ सकता है। एक सेकेंड, जस्ट अ मिनट, आज सारी समस्याएं आज ही आना है, बोर्ड हैंग हो गया, गिव मी अ मिनट। चलो, मनरेगा समझ में आया आपको? ठीक है, बढ़िया। तो एक मिनट रुकना, मैं बोर्ड को कोशिश करता हूं कि इसको सही किया जाए। जस्ट अ मिनट। मैंने आपको बताया ना कि जिस दिन आप दृढ़ संकल्पित रहेंगे उस दिन आपके रास्ते में बहुत बाधाएं आएगी और उसी दिन आपको सबसे ऊपर जाना है। किधर गए ऐप्स?
Okay, I guess now it will work. नहीं ठीक है, तो चलेगा, अपने आप ही चल रहा है वो, इतनी तेज चल रहा है। और ठीक है, दौड़ेगा अब। चलो बोर्ड ओपी हो जाए तो board OP in the chat अब चलना चाहिए मेरे हिसाब से। ठीक है, चलेगा। तो मनरेगा, मनरेगा क्लियर हुआ। मनरेगा के बाद में ऑर्गेनाइज सेक्टर और अनऑर्गेनाइज सेक्टर, ये दो और इंपॉर्टेंट चीज है। अब मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि हो सकता है आपको एक क्वेश्चन मिल जाए एग्जाम में सीधा और आप पहचान जाओ इसको कि हाँ ये उसी दिन तो बात कर रहे थे हम। इस चैप्टर से जैसे ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज के बीच में डिफरेंशिएट करने को आ सकता है। इस चैप्टर से आपको आ, कह सकते हैं कि ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज के अलावा जैसे पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर के बीच में डिफरेंशिएट करने को आ सकता है। तो ये चीज के लिए तैयार रहना आप लोग, ठीक है। ऑर्गेनाइज सेक्टर की बात करें तो organise sector covers those enterprises और places of work which is under government supervision. जो गवर्नमेंट सुपरविजन के अंडर में है वो क्या कहलाता है, वो ऑर्गेनाइज सेक्टर कहलाता है। बेनिफिट्स क्या है, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, ग्रेचुइटी मिलेगी, ठीक है। उसी के साथ साथ में ग्रेचुइटी मतलब क्या होता है कि जब आप एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड तक किसी कंपनी में काम करते हैं तो आपको एक तरह से लॉयलिटी बेनिफिट, लॉयलिटी अमाउंट जो मिलता है वो, ठीक है, पीएफ जो रिटायरमेंट के बाद मिलता है। तो इस तरह से ये सब ऑर्गेनाइज सेक्टर के बेनिफिट्स हैं। एग्जाम्पल जैसे अगर आप देखेंगे तो एग्जाम्पल में आप लिख सकते हो कि एक गवर्नमेंट टीचर जो गवर्नमेंट के पास काम कर रहा है, ठीक है, किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता है इंसान, ये सब ऑर्गेनाइज सेक्टर में आएंगे, ठीक है। हाँ, नो, नोट्स मिल जाएंगे ना, मैं नोट्स का क्या करूंगा, नोट्स तो तुम्हारे लिए बनाए जाते हैं। ऑर्गेनाइज के बाद में आता है अनऑर्गेनाइज्ड। अनऑर्गेनाइज सेक्टर क्या होता है, सेक्टर जहां पे स्मॉल और स्कैटर्ड यूनिट्स होते हैं जो कि गवर्नमेंट के कंट्रोल से बाहर है, कोई बेनिफिट नहीं है, कोई, कोई अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस नहीं है, कोई ओवर टाइम नहीं दिया जाता है, कोई सिक्योरिटी ऑफ, uh, टेन्योर नहीं होता है, तो ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, ठीक है। आ जाओ, अब इसी बेसिस पे एक सवाल पूछते हैं हम आपसे। देखो क्या हो रहा है कि इस चैप्टर में मैंने आपको बताया प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ये दो तीन प्रकार के अलग-अलग सेक्टर्स हैं, ठीक है। आ, मतलब on the basis of raw material के हिसाब से सेक्टर्स हो गए, on the basis of ownership, working condition के हिसाब से हो गए सेक्टर्स। अब बात करें अगर हम यहाँ पे किसकी, एक क्वेश्चन की, क्वेश्चन आ रहा है, पोल आ गया चैट में, देखो तो Ravi son of farmer after studying from agricultural university has become a research scientist, ठीक है, तो बधाई हो रवि को, and undertakes work for developing hybrid oil seeds, ठीक है, हाइब्रिड ऑयल सीड्स बनाता है वो, ठीक, रिसर्च साइंटिस्ट है। Analyse the information to know the sector in which he has shifted from the past to present. पहले किसान का बेटा था, आज भी क्या कर रहा है, बीज ही बनाता है वो, लेकिन अब वो किस सेक्टर में स्विच हो गया है ये आपको बताना है, ठीक है। He is a research scientist. बताओ, from tertiary to primary, from secondary to primary, from primary to tertiary और फ्रॉम प्राइमरी टू सेकेंडरी, इसमें कौन जीतेगा? हाँ जी बताइए, what do you guys think? देखो प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी सेक्टर्स होते हैं। प्राइमरी सेक्टर जहां पे क्या होता है, जहां पे आपको देखने को मिलता है नेचर से जुड़े हुए काम है। सेकेंडरी सेक्टर जहां पे कुछ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, प्राइमरी सेक्टर को लेके मैन्युफैक्चर किया जाता है। और टर्शरी सेक्टर जहां सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है। तो आपको क्या लगता है, व्हाट डू यू थिंक? अब इसमें, इसमें पोल जो है तो पोल बिगड़ता हुआ दिख रहा है मुझे थोड़ा सा, ठीक है, और मेरे नंबर यहाँ पे बढ़ते हुए दिख रहे हैं मुझे, तो कितना हो जाएगा, टू इस टू सिक्स हो जाएगा स्कोर, ठीक है। मुझे दिख रहा है मैं जीत रहा हूं यहां, क्लियरली क्लियर कट दिख रहा है मैं जीत रहा हूं, ठीक है। Three two one time up, दे दिया वोट, बहुत सारे बच्चों ने दे दिया। The right answer will be primary to tertiary, C the right answer. अब मुझे पता है कि चैट सेक्शन में बाढ़ आने वाली, सर वाई नॉट बी, तो वाई नॉट बी वाले बच्चे समझो क्या होता है ना कि रवि का ऑक्यूपेशन देखो आप क्या है, रिसर्च साइंटिस्ट। अब बोलोगे सर वो बीज बना रहा है, बीज बना रहा है, वो बना नहीं रहा है, वो मतलब जैसे टीचर किस सेक्टर में आएगा। अब मैं भी बोल सकता हूं मैं भी देश का भविष्य बना रहा हूं, देश का भविष्य बना रहा हूं, लेकिन मैं सेकेंडरी सेक्टर में नहीं आऊंगा, मैं टर्शरी सेक्टर में आऊंगा। क्यों? क्योंकि जहां स्पेसिफिक स्किल्स, नॉलेज वगैरह सारी चीजें आ जाती है वो टर्शरी सेक्टर का पार्ट होता है। टर्शरी में भी एक स्पेसिफिक कैटेगरी क्वाटरनरी होती है जो आपको अभी सिलेबस में नहीं है लेकिन आपको मैं बता रहा हूं। तो जहां पे सर्विसेज दी जाती है नॉलेज और स्किल्स के बेस पे, तो वो सब टर्शरी सेक्टर में आएगा, जैसे टीचर, डॉक्टर वगैरह सब। डी क्या है, अगर वो मान लो वो क्या होता है, एक लेबर होता, तो लेबर होता फैक्ट्री में काम कर रहा होता है सीड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में, तो, तो वो सेकेंडरी में आता, लेकिन वो एक रिसर्च साइंटिस्ट है, वो अपना नॉलेज दे रहा है, इसलिए वाई नॉट डी जाएगा। समझ में आया? इसलिए why not D. Got it? Thumbs up. अब एक बार जितना, जितनी तेजी से वाई नॉट डी आया था उतनी तेजी से थम्स अप आने चाहिए ताकि तुम्हें समझ में आया हो। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। हो रही है प्रैक्टिस, समझ में आ रहा है ना? क्वेश्चन में कंफ्यूज मत होना। यह भी फॉर श्योर है कि तुम्हें एक ना एक क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी सेक्टर से जुड़ा हुआ कौन कहां काम कर रहा है, तो उस तरह का एक क्वेश्चन डाल लिया हमने, और ये प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। वाई नॉट डी वालों को क्लियर हो गया? नीति आयोग किसमें आएगा? चलो एक क्वेश्चन है, नीति आयोग किसमें आएगा? नीति आयोग दिखती बात है कि सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, लॉ मेकिंग का काम करता है, तो वो टर्शरी सेक्टर का ही पार्ट होगा, ठीक है। Okay, moving on to the next part. तो और कीवर्ड्स में जैसे प्राइमरी सेक्टर क्या है, तो प्राइमरी सेक्टर जहां पे गुड्स बनाए जाते हैं यूटिलाइजिंग द नेचुरल रिसोर्सेज, इसे एग्रीकल्चर सेक्टर भी कहा जाता है। सेकेंडरी सेक्टर में क्या है कि वो जो नेचुरल प्रोडक्ट्स हैं उनका फॉर्म चेंज करके उनको मशीन में इस्तेमाल करके दूसरा कुछ किया जाता है, तो सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट होता है, ठीक है। और टर्शरी सेक्टर में क्या आएगा आपका? टर्शरी सेक्टर में वो सेक्टर जहां पे क्या किए जाते हैं, गुड्स प्रोड्यूस किए जाते हैं सर्विसेज के बेसिस पे, ठीक है। और ये प्राइमरी और सेकेंडरी के ग्रोथ में रोल प्ले करता है। जब जब टर्शरी सेक्टर का नाम आएगा तब तक तुम्हें क्या आना चाहिए, अजय देवगन का वो दो गाड़ी पे खड़े होकर जाते वाला स्टंट ध्यान आना चाहिए कि प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर अगर ग्रो करेंगे tertiary is bound to grow, और टर्शरी प्राइमरी और सेकेंडरी की ग्रोथ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो तीनों सेक्टर ध्यान रहना चाहिए। समझ में आया? ओके ग्रेट। तुम हिस्ट्री नहीं हो पा रही, हिस्ट्री के मैं सारे फैक्ट्स करवाऊंगा आपको, घबराओ मत। देखो हिस्ट्री में क्या है, एक्सप्लेनेशन में तो फिर दुनिया है, चलते रहे चलते रहे, दस घंटों तक एक्सप्लेनेशन चलता रहे, पर पॉइंट वो है कि जो फैक्ट्स की जरूरत है तुम्हें वो सारे फैक्ट्स हम करेंगे हिस्ट्री के। उन सारे फैक्ट्स को हम क्या करेंगे ऐसे कि एक जगह कंपाइल करके एमसीक्यू और फैक्ट्स। तो इस सेशन का ऑब्जेक्टिव ही वही है, ठीक। थोड़ा सा इसमें थ्योरी आ रही है। अब वही पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर को क्लासिफाई करोगे। मेन एम क्या है, वेलफेयर। मेन एम है मैक्सिमम प्रॉफिट कमाना प्राइवेट सेक्टर का। Manage by government, it is managed by individual group और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, ठीक है। इंडियन रेलवेज वगैरह पब्लिक सेक्टर का एग्जांपल है, प्राइवेट सेक्टर के एग्जांपल में रिलायंस वगैरह आ जाएंगे, ठीक है। एक और सवाल आया, ये लो, इस सवाल को देखो। देखो पिक्चर बेस्ड कहां से आना है ये गारंटी नहीं, मतलब गारंटी नहीं दी जा सकती है। पिक्चर बेस्ड की एक और इंटरेस्टिंग चीज बता दूं मैं आपको कि CBSE ने पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन दो बार अभी तक अपने सैंपल पेपर में दिए हैं, ईयर 2019-20 वाले बैच के लिए और ईयर 2021 में एग्जाम ही नहीं हुए, ठीक है, 22 वालों को दिए picture based question sample paper में दिए, लेकिन एग्जाम में नहीं आए, दोनों साल एग्जाम में नहीं आए। तो तुम खुश हो रहे हो क्या कि तुम्हारे नहीं, तुम्हारे भी नहीं आएंगे? गारंटी नहीं है उस चीज की, आएंगे इस चीज की भी गारंटी नहीं है। पर क्या क्या बताया भगवान श्री कृष्ण ने कि कर्म करते चलो, फल की चिंता मत करो। तो कर्म तुम्हारा यह कि पढ़ के सब रखो, और जरूरी नहीं कि पिक्चर बेस्ड, मतलब जैसे हम ये अज्यूम कर रहे हैं हिस्ट्री और सिविक्स ही आए, अगर मान लो ऐसा ओपन भी आ जाए, क्योंकि अगर आप देख रहे हैं क्या कि प्रैक्टिस पेपर वगैरह में कुछ open ended picture based question दिए हैं, तो उस हिसाब से ध्यान रखना है। The person in this picture seems to be which of the following, लगा लिया आंसर, ठीक है। Daily wage earner, unorganised sector, ठीक है। देखो मतलब कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करते हुए मजदूर हैं, skilled professionals, unorganised sector, skilled craftsman और शॉपकीपर्स। 90 के ऊपर जाना चाहिए, तुम जा रहा है 90 के ऊपर, बढ़िया। स्कोर टू टू सिक्स है, टू टू एट हो जाएगा। Three two one, time up, ठीक है। अच्छा सरप्राइज दूंगा ना मैं तुम्हें, 15 तारीख को दूंगा और रिवील अभी नहीं करूंगा। 92% बच्चों का आंसर सही गया है, 92% बच्चों का आंसर सही गया है, विच इज एब्सोल्युटली राइट। तो 92% बच्चों ने सही आंसर दिया है। क्या daily wage earner unorganised sector, तो आपको देखने को मिल रहा है कि मजदूर वगैरह है तो डेली वेज अर्नर से अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। अब इस चैप्टर में आपको दो कीवर्ड दिए हैं जिनको एक्सपेंड करके पूछा जा सकता है, वो कौन कौन से फुल फॉर्म के लिए। एक जीडीपी दिया है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट आपको पता है, एक मनरेगा दिया है, ध्यान रखिएगा, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. सब अपने मन में रिकॉल करेंगे, मन से जुड़े मुझे पता चल जाएगा कि किस ईयर में मनरेगा आया था, ठीक है। उसके अलावा सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर बात की जाए तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट समझो। तो primary sector, secondary sector, tertiary sector are interdependent, ठीक है। प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शरी सेक्टर आर इंटरडिपेंडेंट, और इसका एग्जांपल क्वेश्चन के फॉर्म में, ठीक है, बहुत बार पूछा जाता है। आपको ध्यान रखना है, क्या आप बिस्किट मैन्युफैक्चरिंग, केचप बना दो, कुछ भी बना दो, लेकिन आपको तीनों का इंटरडिपेंडेंस पता होना चाहिए। 2005 is the right answer. 5 6 कौन लिख रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The value of final goods and services produced in इस sector during a particular year provide the total production of the sector for that year, और इनका तीनों का सम करते हैं तब हमें क्या मिलता है, sum of all the, uh, final goods, sum of the value of all the final goods and services produced in each sector gives you what is known as GDP, ठीक है, जीडीपी कही जा, कहा जाता है उसे, ठीक है, उसे जीडीपी कहा जाता है। क्लियर है? Rising importance of tertiary sector in production, ये जो है इस चैप्टर का, बोलते हैं ना, इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा अगर आता है एग्जाम में तो। ध्यान रखिएगा कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर है, तीनों सेक्टर में ग्रो कौन करा सबसे ज्यादा, टर्शरी सेक्टर। तो क्वेश्चन यही बनता है कि what are the reasons behind the growth of the tertiary sector, tertiary sector के ग्रोथ के पीछे के क्या रीजन है। तो आपको ध्यान रखना है कि एसेंशियल सर्विसेज होती हैं, ग्रोथ ऑफ प्राइमरी और सेकेंडरी ऑटोमेटिकली टर्शरी की ग्रोथ करवाती है। जैसे जैसे लोगों का इनकम लेवल बढ़ता है, लोग ज्यादा से ज्यादा सर्विसेज को कंजम्पशन करते हैं, जैसे बाहर घूमना और खाना खाना, ठीक है। टू इज टू एट कर दिया मैंने, डरो मत। इमरजेंस ऑफ न्यू सर्विसेज, नई सर्विसेज की अगर बात करें तो आईटी वगैरह कुछ नई सर्विसेज इमर्ज हुई है, इस कारण से ये सारे पॉइंट्स जो आपको एक रेडीमेड आंसर देता है। डिफरेंशिएट बिटवीन वाले क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, जैसे ऑर्गेनाइज्ड, अनऑर्गेनाइज्ड, पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर पे क्वेश्चन आ जाए तो अगर, ठीक है। Moving on to the next part, money and credit, ठीक है, मनी एंड क्रेडिट, ये क्या हुआ, ठीक है, ठीक है, ओहो जस्ट अ मिनट, हाँ गायब ही हो गया, क्या हो रहा है आज, just a minute, just a minute, just a minute, I guess just a minute, हाँ।
अभी ठीक है? Is it good now? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो इकोनॉमिक्स के दो और चैप्टर हमारे पास, वो करते हैं फटाफट। All good now, perfect. तो फटाफट करो, चलो जल्दी। मनी एंड क्रेडिट की बात करें, टू टू एट हमारा स्कोर है। मनी एंड क्रेडिट की अगर हम बात करें तो money, money as a medium of exchange, modern form of money के बारे में चैप्टर में बताया आपको। साथ ही साथ ये बताया गया कि different credit situation, terms of credit और वेराइटी ऑफ क्रेडिट अरेंजमेंट्स। तो इसमें आपको ये बताया गया कि क्रेडिट जो होता है लोन, तो लोन कहां कहां से मिल सकता है, ठीक है। लोन के साथ साथ में टर्म्स ऑफ क्रेडिट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है कि टर्म्स ऑफ क्रेडिट क्या है, वेराइटी ऑफ क्रेडिट अरेंजमेंट्स में और डिफरेंट क्रेडिट सिचुएशन में बताया गया कि क्रेडिट कैसे इंसान को धक, मतलब गड्ढे में भी डाल सकता है और कैसे इंसान को क्रेडिट जो है वो बेहतर बुलंदियों तक भी ले जा सकता है। सलीम और स्वप्ना का केस था, ठीक है। अब मनी ऑन क्रेडिट के बारे में स्पेसिफिक बात पढ़ने के साथ साथ में चैप्टर में आपको यह भी बताया गया कि बैंक जो है अपनी लोन एक्टिविटीज को कैसे चलाता है, उसी के साथ साथ formal sector credit in India क्या करता है और इनफॉर्मल सेक्टर क्रेडिट जो है तो उससे हमें क्यों बचना है, और इनफॉर्मल सेक्टर ऑफ क्रेडिट से मतलब उसके चंगल से लोगों को बचाने के लिए फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट है, और अगर जहां तक फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट नहीं पहुंच सकता तो वहां पे सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है पुअर पीपल के लिए कैसे एक वरदान साबित हुआ है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, शुरू करते हैं तो फटाफट से। इस चैप्टर में जैसे अगर आप देखोगे, इस चैप्टर में आपको क्या देखने को मिलता है, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट पहली चीज है जो इंपॉर्टेंट है, जो कीवर्ड के फॉर्म में आती है। मतलब कि एक ऐसी situation where both the parties have agree to sell and buy each others commodity. जो मैं बेचना चाहता हूं वो आप खरीदना चाहते हो, और जो आप मुझे देना चाहते हो वो मैं उसके बदले में आपको मेरा प्रोडक्ट देना चाहता हूं, ठीक है। तो ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट, ठीक है, डबल ऑडियो गया क्या?
Double coincidence of want जो होता है, तो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट को क्या कहा जाता है? एक ऐसी सिचुएशन जहां पे both the parties try to sell and buy each other's commodity. ठीक, अगला क्या है? Money as a medium of exchange. Money as a medium of exchange की बात करें अगर, तो मनी क्या करता है? मनी इंटरमीडिएट की तरह एक रोल प्ले करता है जब भी कोई ट्रांजैक्शन होता है तो। ठीक है, तो किसी भी ट्रांजैक्शन को फैसिलिटेट करने में मनी एक इंपॉर्टेंट इंटरमीडिएट प्रोडक्ट का रोल प्ले करता है। ठीक है, मनी एक इंपॉर्टेंट इंटरमीडिएट प्रोडक्ट का रोल प्ले करता है। बार्टर एक्सचेंज, बार्टर एक्सचेंज की अगर बात करें हम, तो बार्टर एक्सचेंज क्या होता है? तो वो सिस्टम जहां पे पैसा नहीं था, जहां पे डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट की सिचुएशन के हिसाब से क्या होता था, गुड्स के बदले गुड्स बदले जाते थे, वो सिस्टम बार्टर एक्सचेंज, वो सिस्टम बार्टर, बार्टर एक्सचेंज कहलाता है। तो system of exchange where the goods are being exchange against the goods, it depends on the double coincidence of want. Double coincidence of want पर डिपेंड करता है बार्टर एक्सचेंज। ठीक है, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट पर डिपेंड करता है बार्टर एक्सचेंज, जहां पे गुड्स के बदले गुड्स बदले जाते हैं वो बार्टर एक्सचेंज कहलाता है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, डिमांड डिपॉजिट्स। तो मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी में आपको एक छोटा कीवर्ड जो इंपॉर्टेंट की टर्म देखने को मिलेगा वो क्या मिलेगा कि डिमांड डिपॉजिट्स। तो the amount deposited with bank which the depositor can withdraw on his her demand is known as demand deposit. ये डिमांड डिपॉजिट कहलाता है। ठीक है, क्या वॉइस में अभी किसी को दिक्कत जा रही है क्या? ठीक है, अच्छा ये बच्चे वो होंगे जो पीछे लेट ज्वाइन हुए होंगे तो उनको अभी नो वॉइस आ रही होगी। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आज जल नहीं पीऊंगा, मतलब पानी रखा है, बाकी पहले ये इकोनॉमिक्स तो कंप्लीट करें तो मुझे फिर ऐसा रहेगा कि हाँ 25% काम हो गया हमारा। आगे बढ़ते हैं, चेक। अब चेक क्या है, तो जैसे चेक में एक इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखना ये है चेक। अब देखो जि-, जितना मैं समझ पा रहा हूं कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में वो आपसे स्ट्रेट क्वेश्चन पूछने की जगह थोड़ा सा ट्विस्टेड कुछ परसेंट पेपर का कॉम्पिटेंसी बेस्ड रहेगा। तो जैसे अब ये चेक है तो चेक आपको पता होना चाहिए चेक में क्या क्या होता है। चेक में आप देखेंगे तो दो लाइनें जो होती है, तो ये दो लाइनें क्या दर्शाती है, ये दो लाइनें चल रहा है लाल, अकाउंट पे ही चेक दर्शाती है, मतलब ये जो चेक है सीधे अकाउंट में पे होगा। ठीक है, चेक में क्या नाम होता है कि किसको पे करना है, कितना अमाउंट पे करना है, जो पे कर रहा है पेई जो रहता है, तो पेई का सिग्नेचर, पेई के अकाउंट नंबर, पेई का बैंक ब्रांच का पूरा डिटेल्स वगैरह, ये सब कुछ, ये सारा सब कुछ चेक में रहता है। अब चेक बेसिकली होता क्या है, तो जो हमने डिमांड डिपॉजिट पढ़ा है, ठीक है, डिमांड डिपॉजिट मतलब कि मेरे अकाउंट में जो मेरा पैसा है, जो मैं अपनी डिमांड आने पर कभी भी जाके विड्रॉ कर सकता हूं, तो उस पैसे को हमेशा कैश में ना निकालते हुए बिना कैश के अगर ट्रांजैक्शंस को सेटल करना है तो वहां पे चेक एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो cheque is basically a paper which is, अच्छे समझना एक बार में डेफिनेशन ध्यान हो जाएगी, जो इंस्ट्रक्ट कर रहा है बैंक को। क्या इंस्ट्रक्ट कर रहा है बैंक को? To pay a specific amount, to pay a specific amount from the person's account. मतलब एक इंडिविजुअल के अकाउंट से स्पेसिफिक अमाउंट पे करना है। किसे पे करना है? ठीक है, to that person in whose name the cheque has been issued. मतलब यहां पे अगर आप जैसे देखोगे तो इस एग्जांपल में सलीम ने प्रेम कुमार के नाम पे चेक अगर इशू करा है तो सलीम ने इस पेपर के थ्रू इंस्ट्रक्ट कर दिया बैंक को कि प्रेम कुमार को पे किया जाए, कितना पैसा जितना लिखा है, ठीक है, किसके अकाउंट से? सलीम के अकाउंट से, ठीक। तो ये चेक होता है। चेक के बाद में एक और जो इंपॉर्टेंट छोटा शब्द है, कीवर्ड है इस चैप्टर से, वो कोलेटरल के फॉर्म में पूछा जा सकता है। तो कोलेटरल क्या होता है? जब भी हम लोन लेते हैं, जैसे मान लो मैं आपके पास लोन लेने आया, आप क्या बोलोगे सर क्या गारंटी आप भाग गए तो? तो आप, मैं बोलूंगा नहीं नहीं मैं भाग के नहीं जाऊंगा, मैं शाम में तुम्हारा सेशन लूंगा, भी तुम्हारा sst का पेपर है, पूरी तैयारी करवाना है। तो बोलोगे नहीं सर विश्वास नहीं है, तो क्या बोलोगे सर बदले में अपना मार्कर रख जाओ, ठीक है, सेशन लेना है तो मार्कर तो लेने आओगे वापस, मार्कर तुम्हारा असेट है, चलो बोर्ड रख जाओ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा कि जो पैसे ले रहा है जैसे मैं, तो बोरोवर का जो असेट है वो क्या होता है, जब आप क्या करते हो गारंटी की तरह यूज करते हो तो वो कोलेटरल कहलाता है। दे दोगे लोन, ठीक है। तो collateral is an asset that the borrower owns and uses this as a guarantee to lender until the loan is repaid. If the borrower fails to repay the loan, the lender has the right to sell the asset or the collateral to obtain. ठीक है, मतलब अगर if I fail to repay the loan, you can sell my collateral and, uh, recover your amount. ये collateral होता है। Terms of credit, और collateral क्या होता है? Terms of credit का पार्ट होता है। Terms of credit में सभी को ध्यान आएगा डोकोमो। तो terms of credit क्या है? तो set of conditions under which a loan is given. It may include rate of interest, duration of credit and other related condition like collateral documentation requirement and the mode of repayment. ये सारी चीजें एक साथ मिलके क्या बनती हैं? ये सारी चीजें एक साथ मिलके टर्म्स ऑफ क्रेडिट बनती है। आगे बढ़ते हैं। Self help group. Self help group क्या होते हैं? तो छोटे छोटे स्व सहायता समूह, self help group small groups होते हैं 15 से 20 मेंबर्स के, जो एक साथ आते हैं और जो अपनी सेविंग्स को पूल करके फंड क्रिएट करते हैं ताकि उन्हें किसी और के ऊपर डिपेंडेंट ना होना पड़े, उनकी क्रेडिट नीड्स वो खुद पूरी कर सके। ये सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं। समझ में आया? अब देखो इस चैप्टर में जो फुल फॉर्म वाली चीजें हैं वो क्या क्या है। एक सेल्फ हेल्प ग्रुप वाली चीज होती है फुल फॉर्म के लिए, ठीक है। एस एच जी क्या होते हैं? सेल्फ हेल्प ग्रुप्स अभी बताया। एक आरबीआई एक फुल फॉर्म में पूछा जा सकता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ध्यान रखिएगा आरबीआई का full form reserve bank of India, जो क्या करती है फॉर्मल सेक्टर लेंडिंग को सुपरवाइज करती है, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये भी है इस चैप्टर में क्या कि बैंक की पूरी की पूरी बैंकिंग एक्टिविटीज क्या होती है। तो डिपॉजिटर बैंक में पैसा डिपॉजिट करते हैं, ठीक है, बोरोवर क्या करते हैं लोन ले जाते हैं। अब क्या हो रहा है, डिपॉजिटर्स मेक डिपॉजिट, बोरोवर्स जो होते हैं तो दे बोरो in the form of loans. अब बैंक क्या करता है, बैंक जो होता है तो डिपॉजिटर को एक इंटरेस्ट रेट पे करता है। डिपॉजिटर ने अपना पैसा रखा, एक लाख रुपए रखा, तो बदले में एक लाख दस हजार देंगे ऐसा, ठीक है। और बोरोवर जिनको पैसा उधार दिया है बैंक ने डिपॉजिटर्स का, वो बोरोवर लौटाते भी हैं, सब मालिया नहीं होते हैं, ठीक है। तो जो बोरोवर पैसा लौटाएँगे ना, तो वो अपने प्रिंसिपल अमाउंट के साथ, मान लो एक लाख रुपए का लोन लिया था तो बदले में एक लाख बीस हजार लौटा रहे हैं। तो बैंक के पास क्या केस है कि बैंक ने इंटरेस्ट चार्ज जो किया ना इनके ऊपर, ठीक है, तो इनको पैसा देना पड़ेगा तो इनका पैसा जाएगा, तो इनके ऊपर जो इंटरेस्ट चार्ज किया तो which is always high when compare to the interest paid. और इस तरह से जो डिफरेंस है ना, the difference between the interest charge and the interest paid is the income of bank, bank की इनकम होती है। सिंपल कॉन्सेप्ट है, ध्यान रखिएगा। चलो तो अब मैंने इतना कॉन्सेप्ट बता दिया, अब तुम इस सवाल का जवाब बताओ मुझे, क्या कि look at the picture given below and select the correct option which describes it properly. Two S to eight score है, अगर 90% से ऊपर नहीं गया, ठीक है, तो मेरा एक नंबर बढ़ेगा, ठीक, क्यों? क्योंकि अभी तुरंत जस्ट ताजा ताजा दो सेकंड पहले समझाया है। बताओ, ठीक है, बताओ जरा फटाफट। तो look at the picture below and select the correct option which describes it properly. तो bank links depositors to borrower, banks are useful in keeping surplus cash, banks are mediator between the depositor and borrower, banks are very important for the economy. हाँ जी, picture below and select the correct option. हो सकता है सही लग रहे हो, सारे ऑप्शन सही लग रहे हो, लेकिन सेलेक्ट तो आपको एक करना है। बताओ, सेलेक्ट तो आपको एक ऑप्शन करना है, एक से ज्यादा जब सही लग रहे हैं। क्या सेलेक्ट करोगे जब एक से ज्यादा सही लगेंगे तो? इन दी चैट। बहुत बढ़िया। तब हमें ध्यान करना होता है कि ncert क्या कह रही है, तब हमें ध्यान रखना होता है कि मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर क्या है। मिला most appropriate answer? Most appropriate answer मिलना चाहिए। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है banks links depositor to the borrowers, banks are useful in keeping the surplus cash, banks are mediator between depositor and borrower, banks are very important for the economy. तो time up, three to one time up. यहां पे द राइट आंसर इज, ठीक है, 90% से नीचे जा रहा है, क्या जा रहा है स्कोर देखना संदीप, ठीक है, जो ncert कहती है, बहुत बढ़िया। The right answer is C, 82%। मतलब किसका नंबर बढ़ेगा? मेरा। मैंने आपको सीधा टारगेट दिया था, अभी बताया ताजा ताजा, थ्री टू एट हो गया। The right answer is banks are mediator between the depositor and borrower. ठीक है, पूरी प्रोसेस में मैंने आपको बताया कि बैंक पैसा लेती है और देती है, इस तरह से मीडिएट करती है सरप्लस और डेफिसिट को। चालाक ब्रो, तुम नहीं समझ पाए। आ जाओ अगला क्वेश्चन देखो। Which of the following is not a modern form of money? Not a modern form of money. अब देखो मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी में क्या क्या होता है। मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी में करंट आंसर बता दूंगा फिर काम कैसे चलेगा। चलो हाँ, not a modern form of money, not a modern form of money. हम देखो पेपर नोट्स नहीं है क्या, ठीक है, डिमांड डिपॉजिट्स है क्या, सिल्वर कॉइन्स है क्या, और नन ऑफ द अबव है क्या। ध्यान रखना सिल्वर कॉइन्स आटा चक्की की बात नहीं कर रहे हैं, this video is not sponsored by silver coin आटा चक्की। पॉइंट यहां पे यह है कि सिल्वर कॉइन लेने जाते हैं ना हम ज्वेलरी की दुकान पे, फिर पूजा करते हैं, तो तुम सोच लेना अपने हिसाब से, not a modern form of money. आज भी चलता है सिल्वर कॉइन तो, है कि नहीं? क्या लगता है आपको? और सब, सब मिलके पूरा एक साथ चीटिंग कर लो, पूरा पेपर एक साथ देके आओगे क्या? तो थ्री इज टू नाइन दिख रहा है मुझे स्कोर, और टेन भी हो सकता है अगर नाइनटी के ऊपर जाए तो। Three two one time up, three two one time up करते हैं, fine, three two one time up करते हैं। तो the right answer is, the right answer is very good. क्या स्कोर गया? एट्टी परसेंट गया, तो एक ही नंबर बढ़ेगा, थ्री इज टू नाइन हो गया score. The right answer is silver coins. देखो मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी जो है, तो पहले बार्टर सिस्टम था, गुड्स के बदले गुड्स बदले जाते थे, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट थी। अब क्या हो रहा है, अब आपको देखने को मिल रहा है कि डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट के खत्म होने के बाद में आपको क्या देखने को मिलता है कि मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी चल रहा है, जिसमें करेंसी, पेपर नोट, कॉइन्स आ गए और डिमांड डिपॉजिट्स विद बैंक्स, जिन्हें हम चेक की मदद से सेटल कर सकते हैं पेमेंट, वो सब किस मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी का पार्ट हो जाएगा। तो सिल्वर कॉइन जो है मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी नहीं है, ये पहले चलता था, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब देख लो टर्म्स ऑफ क्रेडिट जो मैं आपको बता रहा था, तो एक बार थोड़ा सा हाईलाइट देना चाहूंगा। टर्म्स ऑफ क्रेडिट में क्या होता है, डो, ठीक है, नहीं किधर गया, इधर से डो को मो, ठीक है, डोकोमो इंटरनेट, ठीक है। तो डोकोमो की सिम में इंटरनेट चलता था, जो कि आज हमारा परेशान कर रहा है, लेकिन डोकोमो की सिम में चलता था। तो कोलेटरल क्या होता है, असेट जो कि बोरोवर ओन कर रहा है, ठीक है। डॉक्यूमेंटेशन क्या होता है, जो भी पेपर वर्क लगता है, स्टाम्प पेपर वगैरह, वो सारा सब कुछ किसमें आ जाएगा, डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायरमेंट में। मोड ऑफ रीपेमेंट जो है, तो मोड ऑफ रीपेमेंट में आपको क्या देखने को मिलता है कि आप कैसे पे करोगे, तो इंस्टॉलमेंट में पे करोगे आप, ठीक है, लमसम में करोगे, गोल्ड में करोगे, प्रॉपर्टी में करोगे, कि जो लोन लिया है वो लौटाओगे कैसे, ठीक है। और इंटरेस्ट रेट क्या है कि जो इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाता है, ठीक है, किसके ऊपर चार्ज किया जाता है, जो इंटरेस्ट रेट जो बोरोवर को पे करना होता है when he is repaying the loan, जब रिपेमेंट हो रहा है प्रिंसिपल अमाउंट का, तब वो जो रीपे करते समय ब्याज का दर रहता है। तो ये सारी चीजें मिलकर टर्म्स ऑफ क्रेडिट बनती है, डोकोमो, ठीक है। आ जाओ, उसके बाद में इस चैप्टर में एक चीज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट और इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट के बारे में बताया गया है। फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट मतलब क्या है कि कौन, आ, जैसे, जैसे आप देखेंगे बैंक्स वगैरह जो हो गया, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, कोऑपरेटिव्स, जहां पे टर्म्स ऑफ क्रेडिट जेन्युइन होती है, और एक इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट होता है जहां पे कोई डॉक्यूमेंटेशन, कोई पेपर वर्क नहीं लगता है, जहां पे लेकिन टर्म्स ऑफ क्रेडिट हार्श हो सकती है। मनी लेंडर्स, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, ये सब इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट में आएंगे। तो पॉइंट ये आता है कि हु गेट्स व्हाट, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट में नहीं आएगा, लेकिन ये ध्यान रखना कि हु गेट्स व्हाट में आपको क्या देखने को मिलता है कि मेजोरिटी पुअर हाउस होल्ड जो है ना, तो वो इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट से लोन लेते हैं, और जो मेजोरिटी रिच हाउस होल्ड है वो फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट से लोन लेते हैं। सवाल मेरा यह है कि ऐसा क्यों? ठीक है, बताओ ऐसा क्यों? तो ऐसा क्यों के पीछे का कारण क्या है? क्योंकि poor household lack what? Poor household lack in the chat, ये पहले पूछा गया क्वेश्चन है। और पुअर हाउस होल्ड के पास किस चीज की कमी होती है? पुअर हाउस होल्ड के पास में कोलेट्रल की कमी होती है। लिटरेसी, यहां लिटरेसी भी लिख सकते हो, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह, लेकिन collateral is the main answer. और उस कारण से क्या है, वो इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट में जाते हैं और वहां उनका एक्सप्लॉयटेशन होता है। तो इसीलिए ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में ये बात समझ, समझना होगी हमें क्या, कि इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट को कम किया जाए, फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट को बढ़ाया जाए। और जितना ज्यादा फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट होगा उतना लोन क्या होगा, चीप और अफोर्डेबल होगा, और उतनी कंट्री में प्रोडक्टिव इकोनॉमिक एक्टिविटीज शुरू होगी। तो therefore cheap and affordable credit is crucial for countries development. ठीक है, इसीलिए इट इज नेसेसरी कि बैंक्स और कोऑपरेटिव्स अपनी लेंडिंग को इंक्रीज करें, particularly in rural areas, so that people do not go to the informal source of credit. ठीक है, और ये हो गया। उसके बाद में क्या हो गया, ये भी इंश्योर करना होगा कि सिर्फ इनफॉर्मल सोर्स ऑफ, मतलब फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट खुले ही ना वहां पे, मतलब ऐसा ना हो कि सिर्फ बैंक खोल दिए, बैंक खोलने से कुछ नहीं होगा, ये भी इंश्योर करना होगा कि एवरीवन रिसीव्स दीज लोन्स, और बैंक के खोलने के बाद में लोन हर इंसान को मिले, ये चीज भी इंश्योर करना होगी। समझ में आया? Professor Muhammad Yunus was the founder of Grameen Bank of Bangladesh and received the Nobel Prize in 2006। Grameen Bank of Bangladesh establish करने के लिए, जो कि one of the largest self help group in the world है। पॉइंट ये आता है कि सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होता है, तो बताया मैंने आपको डेफिनेशन में कि जब 15 से 20 लोग एक साथ मिलते हैं टिपिकली, जैसे अगर आपको देखने को मिलता है कि रूरल एरियाज में स्पेशली वुमेन्स, ठीक है, जो कि अपना फंड सेव करती है और अपने ही मेंबर्स को लोन देती है कम इंटरेस्ट रेट पे विदाउट एनी कोलेट्रल, ठीक, तो वो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं। समझ में आया? तो इस तरह से आपको सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में भी ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट डिफरेंशिएट बिटवीन आ सकता है फॉर्मल और इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट में। ये था चैप्टर हमारा कौन सा, money and credit. And now moving on to the last chapter for economics. 10 से 15 मिनट में खत्म करते हैं इसको भी। क्या, globalisation of Indian economy, topic पूरा समझ लो अच्छे से, ठीक है, पूरी पिक्चर समझ लो अच्छे से। Globalisation in the Indian economy में प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज होता है, ठीक है, कैसे होता है, तो multinational companies important role play करती है, ठीक है। मल्टीनेशनल कंपनीज क्या करती है, अलग अलग जगह पे अपने प्रोडक्शन यूनिट सेटअप करती है और वहां से फिर प्रोडक्शन को इंक्रीज किया जाता है, और उन प्रोडक्शन प्रोसेस के थ्रू क्या किया जाता है, उन प्रोडक्शन प्रोसेस के थ्रू इंश्योर किया जाता है कि कम से कम कॉस्ट में ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन हो सके, ठीक है। अब क्या है, तो ये मल्टीनेशनल कंपनीज प्रोडक्शन को इंटरलिंक कैसे करती है, ये एक सवाल बनता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में उठा के देखोगे बार बार आया है। तो चार टेक्निक है, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लगाना, लोकल पार्टनर के साथ में जॉइंट वेंचर करना, तीसरा क्या है कि लोकल प्रोड्यूसर को बाय अप कर लेना पूरा का पूरा, इसमें फैक्ट है, आगे बताऊंगा क्या है, किसने किसको खरीदा, और चौथा यह है कि अपने प्रोडक्ट को लोकल प्रोड्यूसर से प्रोड्यूस करवाना और अपनी ब्रांड नेम के अंडर में बेचना, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या होता है कि मल्टीनेशनल कंपनी ने प्रोडक्ट्स तो बना लिए, वो प्रोडक्ट्स को एक देश से दूसरे देश में बेचती है, मतलब फॉरेन ट्रेड होता है। फॉरेन ट्रेड क्या है कि गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह बेचना फॉरेन ट्रेड है, और फॉरेन ट्रेड की मदद से ही क्या होता है, इकोनॉमीज आपस में इंटरकनेक्ट होती है, ठीक है। और इकोनॉमीज इंटरकनेक्ट होती है मतलब उनके मार्केट इंटीग्रेट होते हैं। अब देखो यही सारी चीजें कि प्रोडक्शन एक जगह से दूसरी जगह होना, मार्केट्स का इंटरकनेक्ट होना, यही तो ग्लोबलाइजेशन है, ठीक है, यही तो ग्लोबलाइजेशन है। तो ये ग्लोबलाइजेशन है। अब ये तो एजेंट्स हो गए ग्लोबलाइजेशन के। ग्लोबलाइजेशन को स्ट्रेंथन किसने किया, ग्लोबलाइजेशन को फास्ट किसने किया? कंज्यूमर राइट्स नहीं आ रहा है। कंज्यूमर, भाई साहब परसों पेपर देने जाना अपने को और तुम अभी कंज्यूमर राइट्स में ही उलझे हुए हो, ऐसा कैसे हुआ? आज तक कभी हम मिले नहीं थे क्या? मैंने हजार बार बताया कंज्यूमर राइट्स चैप्टर नहीं आ रहा है CBSE में। ब्रेक दूँगा, इसके बाद में ब्रेक है पाँच मिनट का। तो factors that have enabled globalisation, technology and liberalisation, ठीक है, तो ये सारे एजेंट्स हो गए। अब एजेंट्स के बाद में अगर हम आगे बात करें तो आगे क्या है कि what are the factors that have enabled globalisation, तो टेक्नोलॉजी और लिबरलाइजेशन, ये दो चीजों से ग्लोबलाइजेशन और पुश मिला है, ग्लोबलाइजेशन और स्ट्रेंथन हुआ है, ठीक है। इन दो चीजों से ग्लोबलाइजेशन को और पुश मिला है, ग्लोबलाइजेशन और स्ट्रेंथन हुआ है। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, टेक्नोलॉजी के डेवलप होने जैसे कंटेनर्स वगैरह, इंटरनेट का इस्तेमाल करने से चीजें और कनेक्ट हुई है, ठीक। और लिबरलाइजेशन क्या होता है, तो जब आप ट्रेड बैरियर्स जो लगाते थे, ठीक है, तो वो ट्रेड बैरियर्स का रिमूवल ही लिबरलाइजेशन, और लिबरलाइजेशन के बाद में इकोनॉमीज और आपस में इंटरकनेक्ट हुई है, और इकोनॉमीज का इंटरकनेक्ट होना ही ग्लोबलाइजेशन है। Fine, this is the point. आगे बढ़ते हैं तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एक टॉपिक दिया गया है जो बताता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कैसे वर्ल्ड में आपस में आ, सारी कंट्रीज को लिबरलाइज करने के लिए रूल्स वगैरह, इंटरनेशनल ट्रेड के रूल सेट करता है। ग्लोबलाइजेशन जो हुआ तो उसके कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट भी है, कुछ नेगेटिव इंपैक्ट भी है। तो ग्लोबलाइजेशन के पॉजिटिव इंपैक्ट क्या है, नेगेटिव इंपैक्ट क्या है, that that is going to be another part. Struggle for fair globalisation is the last topic जिसमें आपको ये बताया गया है क्या कि ग्लोबलाइजेशन जो है तो ग्लोबलाइजेशन में बेनिफिट जो है तो सबको इक्वली नहीं मिल रहे हैं। That means globalisation is not free and fair, ठीक है, क्यों? क्योंकि उसके नेगेटिव इंपैक्ट भी हैं, तो उसको कैसे फेयर इंश्योर किया जा सकता है, दिस इज द पार्ट, ठीक है। चलिए तो इस सवाल के साथ में इस चैप्टर में कूदते हैं। बताओ, सेलेक्ट करो, which one of the following is not true regarding the WTO। WTO की ही बात कर रहे हैं हम, और ये क्वेश्चन आई गेस हमने पहले भी डिस्कस किया, जिन बच्चों ने पहले एमसीक्यू सेशंस वगैरह में पार्टिसिपेट किया है उन्हें पता होगा कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है डब्ल्यूटीओ के कंटेक्स्ट में। तो it allows free trade to all countries without any trade barrier, ठीक है। Its aim is to liberalise international trade, its aim is to liberalise international trade. और दूसरा है it establishes rules regarding international trade, कि वो इंटरनेशनल ट्रेड से जुड़े हुए रूल्स एस्टैब्लिश करता है। तो आपको क्या लग रहा है कि which is the correct statement, क्या इसमें सही है बताइए। It establishes rules regarding international trade सही नहीं है, ये पता करना। डब्ल्यूटीओ रूल्स है for the developing countries to remove trade barriers. आ, क्वेश्चन में थोड़ा सा ट्विस्ट है। पोल आ गया, पोल पोल कोई बात नहीं, हमारे पोल ऑपरेटर जो है थोड़े से भूल गए थे। आ रहा है, आ रहा है, पोल रास्ते में है, आया नहीं, तुम तक नहीं पहुंचा अभी, आ जाएगा। जस्ट ये आया, देखो सामने दिखा। अब देखो क्या है, तो it allows free trade to all countries without any trade barrier, it aims to liberalise international trade, free trade to all countries without any trade barriers, liberalise international, international trade. WTO have forced the developing countries to remove the trade barriers. देखो ये बॉल थोड़ी सी डेड बॉल टाइप लग रही है, dead ball, dead ball question में स्ट्रक्चरिंग में थोड़ा गड़बड़ है। डेड बॉल, डेड बॉल, वही तभी ऑप्शन बहुत बटे हुए आए ना। यहां पे क्या होना चाहिए था, जो क्वेश्चन था, तो it allows free trade to all countries without any trade barriers, तो ये तो उसका ऑब्जेक्टिव है, नॉट पता करना था, नॉट ट्रू, ठीक है। Aims to liberalise international trade, ये भी बात सही है। Abolishes rules regarding, establishes rules, हाँ एस्टैब्लिश भी करता है रूल्स इंटरनेशनल ट्रेड के। It have forced developing countries, तो ये बात भी सही है। अगर यहां डेवलप्ड आता ना तो नॉट ट्रू होता, तो ये डेड बॉल, ठीक है, डेड बॉल है, डेड बॉल, तो score will remain as it is. आगे बढ़ते हैं। With the growing competition most employers poll, with the growing competition most employers these day prefer to employ workers. बताओ, ये आपको डब्ल्यूटीओ का एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल रहा है कि वर्ल्ड, अ, मतलब ग्लोबलाइजेशन का एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल रहा है कि ग्लोबलाइजेशन के नाम पे कंपटीशन बहुत तेज है और उस कारण से क्या है कि जो एम्प्लॉयर्स होते हैं तो वो ग्लोबलाइजेशन में जो कंपटीशन बढ़ा है तो वो कॉस्ट कट करना चाहते हैं, और कॉस्ट कट करने के लिए क्या they prefer to employ workers flexibly, selectively, rationally, none of these. बताओ, what do you guys think, what do you guys think, क्या लगता है आपको? इन दी चैट, फटाफट से, फटाफट से इन दी चैट। ये नो बॉल नहीं है, ये तो फ्री सिक्सर वाली है। देखो उन्हें कॉस्ट कट करना है, उन्हें कॉस्ट कट करना है, इसलिए वो क्या प्रेफर करेंगे, इसलिए वो प्रेफर करेंगे कि टाइम अप कर दो, इसलिए वो प्रेफर करेंगे वर्कर्स को फ्लेक्सिबली हायर किया जाए, ठीक है। तो flexibly is the right answer. 62% बच्चों ने फ्लेक्सिबली, उन्हें कॉस्ट कट करना है तो वो ये चाहेंगे कि क्या हो, ncert के एज इट इज लाइन है, नो बॉल नहीं है, सिक्स लगाने वाली बॉल थी लेकिन तुम उस पर क्या हो गए, विकेट गिरा बैठे, तो फोर इज टू नाइन हो गया स्कोर, फोर इज टू नाइन, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, तो अब आगे क्या कहानी देखो, सारे इंपॉर्टेंट की टर्म समझ लो इस चैप्टर के।
एमएनसी एक कंपनी होती है जो ओन और कंट्रोल करती है प्रोडक्शन को एक से ज्यादा देश में। एमएनसी अपने ऑफिसेज और फैक्ट्री सेटअप करती है कहां कहां पे, अलग-अलग रीजन्स में, जहां पे उसे चीप लेबर और दूसरे रिसोर्सेज सस्ते मिल सके, ताकि वो कॉस्ट को मिनिमाइज कर सके और प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सके। ये एमएनसी का सीधा आंसर मिल गया आपको, मल्टीनेशनल कंपनीज का सीधा आंसर आपको यहां मिल गया। समझ में आया? मल्टीनेशनल कंपनीज का सीधा आंसर आपको मिल गया। आगे बढ़ते हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट की अगर बात की जाए तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट में क्या है? फॉरेन इन्वेस्टमेंट जैसे अगर आप देखोगे तो any money that is spent to buy assets such as land, building, land building machines and other equipments by a company. और ये कंपनी कौन सी होना चाहिए? Usually MNC. फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या है? जो आपके देश में बाहर से पैसा आया है, और वो पैसा इसलिए नहीं आया कि यहां आके डांस करेगा पैसा, वो पैसा आया है ताकि किसी ना किसी प्रकार से इन्वेस्टमेंट करके कुछ खरीदा जा रहा है एमएनसी के द्वारा, ठीक है। तो the investment received by the country is known as foreign investment. तो अगर एलन मस्क आएगा, एलन मस्क आके अभी, अभी ठीक है, एक minute, is it fine now, is it good now? अगर एलन मस्क आता है अपने देश में फैक्ट्री लगाता है तो वो क्या कहलाएगा? फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहलाएगा। I guess now it's good, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फॉरेन ट्रेड क्या होता है? तो मैंने अभी आपको बताया कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट के बाद में मल्टीनेशनल कंपनीज प्रोडक्शन स्टार्ट करेगी और प्रोडक्शन के बाद में जो गुड्स बेचे जाएंगे तो फॉरेन ट्रेड कहलाएगा, ठीक है। तो foreign trade is the trade between different countries of the world. It is also called international trade, external trade और इंटर रीजनल ट्रेड, ठीक है। फॉरेन ट्रेड को क्या कहा जाता है? इंटरनेशनल ट्रेड भी कहा जा सकता है, जब एक देश से दूसरे देश में गुड्स को बेचा जाए, ठीक है, वो फॉरेन ट्रेड होता है। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं, ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन जो है तो it is the process of rapid integration और interconnection between countries by greater, uh, foreign investment and greater foreign trade. Globalisation के एजेंट कौन है? एमएनसी है। फॉरेन ट्रेड जो हो रहा है तो उससे ही इंटीग्रेशन हो रहा है, और यही इंटीग्रेशन तो ग्लोबलाइजेशन कहलाता है, ठीक है। तो ये ग्लोबलाइजेशन की एक लाइन में सिंगल डेफिनेशन मैंने आपको दे दी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखो। तो इस चैप्टर से कीवर्ड्स में यही है, इस चैप्टर से कीवर्ड्स के नाम पे मैंने आपको जो जितनी चीजें दी वो ध्यान रखना। छोटे छोटे और भी कीवर्ड्स हैं जैसे स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स वगैरह, तो वो आगे हैं ये, ठीक है, वो भी अभी बता रहा हूं मैं क्या क्या है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स वगैरह सब है। एक क्वेश्चन लो पहले, ठीक है। क्वेश्चन क्या कहता है? MNCs keep in mind certain factors before getting up production, ठीक है, before setting up production unit. 90% से ऊपर चाहिए आंसर, 90%, ठीक है।
एमएनसीज जो होती है, तो एमएनसीज क्या करती है, प्रोडक्शन यूनिट सेटअप करने से पहले कुछ चीजों का विशेष रूप से ध्यान रखती है, और वो कुछ चीजें क्या होती हैं, availability of cheap and skilled and unskilled labour, proximity to market, presence of large number of local competitors, favourable government policies. बताओ इनकरेक्ट ऑप्शन पता करना है। हाँ जी, यही क्वेश्चन तो उलझाते हैं, और जहाँ करेक्ट, इनकरेक्ट, नॉट ये सारे शब्द रहते हैं उसको विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। इनकरेक्ट ऑप्शन पता करना है, एमएनसी किन चीजों का विशेष रूप से ध्यान रखती है बताइए। तो किन चीजों का रखती है वो नहीं बताना आपको, क्या इसमें इनकरेक्ट है, ठीक है, क्या इनकरेक्ट है वो बताना है। रेडी? जितने बच्चों ने पढ़ने में जल्दीबाजी करी होगी वो आंसर नहीं दे पाएँगे। ले, कुछ बच्चे तो सोच रहे थे कि फटाफट कर देता हूँ, पोल भाग ना जाए, पोल कहीं नहीं जाता है। पॉइंट ये है कि आप पढ़ते नहीं हो सही से। और यहाँ पे अगेन digraj sir की टीम धीरे धीरे नन्हे नन्हे कदमों से आगे बढ़ते हुए, तो फाइव इज टू नाइन हो गया है। शुरुआत में जो तुमने लीड बनाई थी वो लीड कवर कर ली मैंने अब, ठीक है। तो the right answer for the question is C, presence of large number of local companies. तो अब लो-, लोकल कंपनीज रहेंगी बहुत सारी, तो, तो कंपटीशन बहुत है, तो, तो एमएनसी सोचेगी तो वहाँ तो पहले से ही बहुत कंपटीशन, वहाँ जाके क्या करूँ। तो C is the right answer for this question, ठीक है, C is going to be the right answer for this question, समझे। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब आ जाओ, और कीवर्ड्स क्या है, और इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स जैसे ट्रेड बैरियर। ट्रेड बैरियर क्या होता है, तो एक सरकार ने हमारी नाइन इंडिपेंडेंस के बाद में हमारे छोटे-छोटे लोकल प्रोड्यूसर्स को बड़े-बड़े बिजनेस जायंट से बचाने के लिए ट्रेड बैरियर्स का इस्तेमाल किया था, मतलब टैक्सेस लगाए थे ताकि इनके गुड्स से इनका मार्केट इफेक्ट ना हो, ठीक है। तो it is the restriction on the free international trade, free international trade पे हमने रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं, ठीक है, ठीक है। टैक्स ऑन इंपोर्ट्स, ये जो टैक्स लगाए हमने इंपोर्ट्स के ऊपर, called import duties, is an example of trade barrier. Simple अगर सीधा सटीक आ जाए तो आपको ध्यान रहना चाहिए, समझे। वाई नॉट ए, देखो वाई नॉट ए वाले बच्चे इधर आओ, availability of cheap and unskilled labour, ठीक है, चीप और अनस्किल्ड लेबर की भी जरूरत होती है मल्टीनेशनल कंपनीज को। अगर सारे स्किल्ड लेबर होंगे तो, तो पैसा मांगेंगे ना, मल्टीनेशनल कंपनीज को तो कम में काम करवाना है, तो अनस्किल्ड लेबर भी चाहिए, समझना, चीप एंड अनस्किल्ड लेबर भी। और उसमें मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या लग रहा है, देखो आप बोल सकते हो सर स्किल्ड लेबर चाहिए, स्किल्ड लेबर, मैं, मुझे भी पहली बार में यही लगा था, इसीलिए तो मैं पहले फिर क्वेश्चन देखा, मैंने क्या रहा इनकरेक्ट पूछा है, लेकिन आप देखोगे तो इसमें मोस्ट अप्रोप्रिएट ये लग रहा है, presence of large number of local competitors. तो क्या है, लोकल कॉम्पिटिटर्स बहुत ज्यादा होंगे तो वो ऐसे ही भागेगी एमएनसी। अनस्किल्ड लेबर है तो क्या है, बस डब्बे बंद करते रहो, हमें तो इसी के लिए इंसान चाहिए। लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज में डब्बे बंद करने के लिए भी इंसान क्या करेगा, ज्यादा पैसे मांगेगा। समझ में आया? वाई नॉट ए वाले बच्चे क्लियर है? वाई नॉट ए वाले बच्चे समझ में आ गया आपको? आगे बढ़ते हैं। चलो, तो मैंने आपको ट्रेड बैरियर बताया, लिबरलाइजेशन, ठीक है, लिबरलाइजेशन की बात करें एक बार, तो removing barriers for restriction set by the government. अब ये क्या हो रहा है कि जो ट्रेड बैरियर लगाए थे, इन ट्रेड बैरियर्स को जब रिमूव करने की बात की जाती है, ट्रेड बैरियर्स को रिमूव करने की बात ताकि फॉरेन गुड्स आसानी से आ सके, तो वो लिबरलाइजेशन कहलाता है, वो लिबरलाइजेशन कहलाता है। समझ में आया? ठीक, वो लिबरलाइजेशन कहलाता है। आगे बढ़ते हैं तो world trade organisation, WTO, world trade organisation जो है, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन क्या है? तो अब ये लिबरलाइजेशन को ही, ये रिस्ट्रिक्शंस को रिमूव करवाने का काम, वर्ल्ड इकोनॉमी थोड़ी लिबरलाइज हो, आपस में इंटरकनेक्ट हो, ग्लोबलाइजेशन और स्ट्रेंथन हो, ठीक है, उसके लिए कौन काम करता है? उसके लिए काम करता है डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जो कि डेवलप्ड कंट्रीज के इनिशिएटिव पे स्टार्ट किया गया था, जिसका एम क्या था? जिसका एम बड़ा सिंपल था, जिसका एम बड़ा सिंपल था, इंटरनेशनल ट्रेड को लिबरलाइज किया जाए, ठीक है, रूल्स एस्टैब्लिश किए जाए इंटरनेशनल ट्रेड से जुड़े हुए, ठीक है, और वो इंश्योर करे कि ये रूल्स को ओबे किया जा रहा है, ठीक है, वो रूल्स, वो ये इंश्योर करे कि इन रूल्स को ओबे किया जा रहा है, तो वो डब्ल्यूटीओ होता है, ठीक है, वो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन होता है डब्ल्यूटीओ। समझ में आया? ये डब्ल्यूटीओ हो गया आपका। अब डब्ल्यूटीओ के बाद में आगे बढ़ते हैं एक और कदम, तो free and fair trade, free and fair trade क्या होता है? जो, जो कि ग्लोबलाइजेशन में नहीं है, तो फ्री एंड फेयर ट्रेड ऐसा, ऐसा नहीं कि एकदम दूध की तरह उजाले वाला ट्रेड जो होगा फेयर ट्रेड होगा, ठीक है। यहां क्या है कि fair globalisation would is form of globalisation which would create opportunities for all and also ensure that all benefits of globalization are shared। ठीक है, बेनिफिट्स मतलब सभी को उसके बेनिफिट्स फ्रूट्स मिले ग्लोबलाइजेशन के, वो फ्री एंड फेयर ट्रेड कहलाएगा। समझ में आया? उसके बाद में एक और जो सीधा की टर्म बनता है वो क्या बनता है? स्पेशल इकोनॉमिक जोन। ये समझ लो बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है, सीधा आंसर दे रहा हूं स्पेशल इकोनॉमिक जोन का। ये कंट्री है, कंट्री में जब आप क्या करते हो, किसी एक स्पेशल एरिया में फोकस करते हो कि यहां ज्यादा से ज्यादा इंडस्ट्रीज को अट्रैक्ट किया जा सके, तो आप एक एसईजेड बनाते हो। एसईजेड ध्यान रखना है, ये वही क्वेश्चन आ गए जो जिनके शॉर्ट एक्रोनिम्स आ जाएंगे उनको एक्सपेंड करने को पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहां क्या देखोगे आप कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स एरिया जहां पे आप बिजनेस ट्रेड लॉस को क्या कर सकते हो, अलग रखते हो, फ्लेक्सिबिलिटी रखते हो थोड़ी सी, लेबर लॉज में टैक्स बेनिफिट्स देते हो, वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज देते हो, ठीक है, from rest of the country. तो SEZ, SEZs are located within a country's national border. तो कंट्री की नेशनल बॉर्डर के अंदर वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स जहां पे आप वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज दे रहे हो to attract more and more industries, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है, वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन कहलाते हैं। कुछ बच्चे लिख रहे हैं सर बॉयफ्रेंड ब्रेक, ये क्या होता है बॉयफ्रेंड ब्रेक? सारे ब्रेक दूंगा मैं तुम्हें, अभी रुक जाओ, ठीक है, पहले इकोनॉमिक्स कंप्लीट कर लें। नेक्स्ट आ जाओ एक क्वेश्चन। तो मैंने सारे कीवर्ड्स बताए कि इस चैप्टर से छोटे-छोटे कीवर्ड्स क्या हैं जो बन के आ सकते हैं एक नंबर दो नंबर वाले तक के क्वेश्चंस में। अगर जैसे देखोगे लॉन्ग आंसर्स की बात है ना, देखो पॉइंट यह है कि सेशन का ऑब्जेक्टिव ये था, वो तो मैं तुम्हें पूरा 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 चैप्टर ही पढ़ाते चलो, लेकिन ऑब्जेक्टिव ये था कि सारे छोटे मोटे वो बता दूं मैं क्वेश्चंस, ताकि क्या हो, ताकि कल जब हम प्रैक्टिस सेशन में और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगाएंगे तो क्वेश्चंस में वो कवर कर लेंगे। लेकिन अभी let us go with the flow. तो क्वेश्चन देखो क्या है, globalisation does not involve which of the following. क्या इनमें से ग्लोबलाइजेशन का सही मतलब नहीं है, बताओ। Globalization does not involve which of the following option? Rapid integration among the countries, more goods and services moving between countries, increased taxes on imports, movement of people between countries for jobs, education, etc. What do you guys think? Globalization क्या इन्वॉल्व नहीं करता है? ग्लोबलाइजेशन क्या इन्वॉल्व नहीं करता है? Rapid integration among the countries, more goods and services. बहुत बढ़िया, शाबाश, well and good, time up. Lag, एक सेकेंड, अभी ठीक है, I guess now it's good. हम्म, अभी ठीक है। तो टाइम अप, टाइम अप कर दो भैया, सबने वोट दे दिए। 83% बच्चों ने सी लगाया है, इंक्रीज टैक्सेस ऑन इंपोर्ट्स। तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि इंक्रीज टैक्सेस ऑन इंपोर्ट्स जो है, तो section C is the right answer. Increase taxes on import, section C is the right answer. क्यों? क्योंकि देखो रैपिड इंटीग्रेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये ग्लोबलाइजेशन, ये ग्लोबलाइजेशन है, मूवमेंट ऑफ पीपल। लेकिन सेक्शन सी जो है, ऑप्शन सी जो है वो क्या बता रहा है कि जब आप इंक्रीज टैक्स कर दोगे तो वो तो ग्लोबलाइजेशन नहीं हुआ ना। अब इस चैप्टर में, इस चैप्टर में जैसे अगर आप देखोगे तो इस चैप्टर में जो शॉर्ट एक्रोनिम्स आ सकते हैं, एमएनसी का मल्टीनेशनल मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस या फिर कंपनीज, दोनों एक ही चीज है, ठीक है। मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस एंड कंपनीज दोनों एक ही चीज है। डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, world trade organisation, WTO world trade organisation होता है, ठीक है। एसईजेड स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स होते हैं, तो ये चीज आपको ध्यान रखना रहेगी, ठीक है। तो what is the benefit of using containers in transportation of goods, identify. I guess ये क्वेश्चन रिपीट है, हाँ ठीक है। तो कुछ और क्वेश्चन बस, हाँ लास्ट क्वेश्चन है ये, फिर इसके बाद ब्रेक दे रहा हूं। तो what is the benefit of using containers in transportation of goods, containers इस्तेमाल करने का बेनिफिट क्या है बताओ। Reduction in delay, reduction in damage goods, reduction in port handling cost, all of the above. बताओ। एक टिप दे रहा हूं मैं इसी के साथ में, पोल आ गया, इसी के साथ मैं आपको एक टिप दे रहा हूं कि आया तो है पोल, इसी के साथ में मैं आपको एक टिप दे रहा हूं कि जब भी क्वेश्चन आए तो उन क्वेश्चनों में आपको एक चीज ध्यान रखना रहेगी कि अगर कहीं जैसे बोथ एंड भी दिया है, अगर कहीं नन ऑफ द अबव दिया, कहीं ऑल ऑफ द अबव दिया है, तो उस पर थोड़ा सा गौर जरूर फरमाइएगा। फाइन, चलिए, तो what do you guys think, क्या लगता है आपको क्या राइट आंसर होगा? कंटेनर्स बनने से, कंटेनर्स बनने से डिलेज में कमी आई है, डैमेज गुड्स में कमी आई है, पोर्ट हैंडलिंग कॉस्ट में कमी आई है, या फिर सब में ही कमी आ गई है? ठीक है, score is five to ten, double हो तुम सीधे अभी तो। Okay, share the session, time up. तो यहां पे the right answer is all of the above, क्योंकि कंटेनर्स जो है तो वो बताता है कि ग्लोबलाइजेशन में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट से किस तरह से पोर्ट हैंडलिंग वगैरह जो है बहुत आसान हुआ है, सारी चीजें, कनेक्टिविटी जो है वो बेहतर हुई है, तो ये ऑल ऑफ the above हो जाएगा इसका। ठीक है, अब इस चैप्टर में फैक्ट क्या क्या है देख लो। तो जैसे मैंने आपको बताया कि मल्टीनेशनल कंपनीज अलग-अलग तरह से क्या करती है, मार्केट करती है, पेनिट्रेट करती है मार्केट में। तो एक तरीका उसका यह भी है कि लोकल कंपनीज को बाय ऑफ कर लेती है। तो एक फैक्ट क्या था, ठीक है, कि कारगिल फूड्स अमेरिकन एमएनसी ने पराग फूड्स को खरीदा। ठीक है, पराग फूड्स को खरीदा, ये वो है। लिबरलाइजेशन कब स्टार्ट हुआ था ये ध्यान रखिएगा, नाइनटीन नाइंटीज में। डब्ल्यूटीओ जो है तो डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसका काम क्या है, इकोनॉमिक्स को लिबरलाइज करवाना, ये सारी चीजें। ये डेवलप्ड कंट्रीज के इनिशिएटिव स्टार्ट हुआ था। तो इसमें एक ये पार्ट है, एक डिबेट है कि डेवलप्ड कंट्रीज ने अनफेयरली क्या किया है, एडवांटेजेस एंजॉय किए हैं, डेवलपिंग कंट्रीज जो है तो वो, वो लॉस में है। ठीक है, और सम इंडियन एमएनसीज का फैक्ट ध्यान रखना है, तो जैसे टाटा मोटर्स, इंफोसिस, रैनबेक्सी और एशियन पेंट्स, ये कुछ इंडियन एमएनसीज हैं। फाइव इज टू इलेवन कर रहे हैं ना, नाइंटी परसेंट थोड़ी गया था आंसर, फाइव फाइव, हाँ कर रहे हैं, तुम्हारे जैसे चीटिंग नहीं करते हम। ठीक है, तो ये सारा सब कुछ। अब सुनो मेरी बात, ये हो गया हमारा इकोनॉमिक्स का पार्ट कंप्लीट। सिविक्स पे आ जाओ, हम थोड़ा सा लेट चल रहे हैं, एक तो डिले का कारण है। तो मुझे ये बताओ कि आ, आपने टेस्ट सीरीज में एनरोल किया था, आपने टेस्ट सीरीज में एनरोल किया था कि नहीं किया था, ये बताओ। ऊपर आपको आज दिख रही है, तो इस टेस्ट सीरीज में आप सभी लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मतलब टाइम लिमिट है ना, स्कोर हमारा, हाँ हिस्ट्री सिविक्स, देखो मेन मुझे पता है हिस्ट्री और ज्योग्राफी के फैक्ट के लिए आप लोग बैठे हो, तो इकोनॉमिक्स मैंने सोचा फटाफट खत्म कर दो, उसका पूरा रिवीजन हो गया। अब, अब आगे जो है क्या इशू है अभी, ठीक है, चलो तो पांच और तीन मार्क्स के क्वेश्चन भी आएंगे इंपॉर्टेंट। देखो मैं वैसे बताते चल रहा हूं तुम्हें कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ब्लूप्रिंट फॉलो नहीं करना है। टेस्ट सीरीज का मैंने आपको ऊपर लिंक दिया है, तो इस टेस्ट सीरीज में आज कितने बच्चों ने पार्टिसिपेट किया था, तो आप और एमसीक्यूज वगैरह अगर प्रैक्टिस करना चाहते हो तो you can join through this link. ठीक है, civics चालू करते हैं। civics, civics की बारी। civics का चैप्टर है पावर शेयरिंग। पावर शेयरिंग में फैक्ट्स सीधे सिंपल सटीक है आपको। क्या है कि पावर शेयरिंग की अगर बात करें तो बेल्जियम की कहानी बताई गई और श्रीलंका की। देखो मुझे है ना पर्सनली मैं बता रहा हूं आपको, सबसे अच्छा चैप्टर अगर कुछ लगता है तो रैपिड रिवीजन देके उसके फैक्ट्स वगैरह आगे बढ़ते हैं। फिर पूरे टेंथ sst में तो पावर शेयरिंग है, क्योंकि आपको पता है पांच टॉपिक है बस। ठीक है, तो बेल्जियम की अगर बात करें तो बेल्जियम में क्या देखने को मिलता है आपको? बेल्जियम में दो स्टोरियां आपको देखने को मिलती है, मतलब एक बेल्जियम की स्टोरी, एक श्रीलंका की। बेल्जियम में पावर शेयरिंग हुई थी, श्रीलंका में पावर शेयरिंग नहीं हुई थी, क्योंकि श्रीलंका में मेजोरिटेरियनिज्म को प्रैक्टिस किया गया था और बेल्जियम में अकोमोडेशन को प्रैक्टिस किया गया था। ठीक है, तो बेल्जियम में अकोमोडेशन कैसे हुआ, श्रीलंका में मेजोरिटेरियनिज्म कैसे हुआ, तो यहां पे आपको पता है कि उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को चार बार अमेंड किया, ऐसे प्रोविजंस लाए जिससे दोनों एथनिक ग्रुप जो हैं, कौन कौन, फ्रेंच और डच एक साथ रह सके। लेकिन यहां पे मेजोरिटेरियनिज्म में क्या है कि फ्रेंच जो सिन्हालाज और तमिल थे उनके बीच में कंफ्लिक्ट्स बढ़ते चले गए। ठीक है, अब ये तो चैप्टर में कहानियां हैं, तो दोनों कंट्रीज का एथनिक कंपोजिशन और दोनों कंट्रीज के द्वारा स्टेप लिए गए, ये क्वेश्चन बन के आता है। उसके बाद में why power sharing is desirable, ये बार बार पूछा जाता है। ठीक है, तो moral reason, prudential reason. Moral reason क्या है? वेरी बेसिक स्पिरिट है पावर शेयरिंग। और प्रूडेंशियल रीजन क्या कहता है? प्रूडेंशियल रीजन ये कहता है कि पावर शेयरिंग जो है तो it reduces the chances of conflict. ठीक है, different forms of power sharing क्या है? Different forms of power sharing की अगर बात की जाए तो different forms of power sharing की अगर बात की जाए तो वो चार फॉर्म ऑफ पावर शेयरिंग है, डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट के बीच में हॉरिजॉन्टल, लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट के बीच में वर्टिकल, और उसके साथ साथ में क्या है, डिफरेंट सोशल ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर होती है, जैसे कम्युनिटी गवर्नमेंट कहां बेल्जियम में आपको देखने को मिलती है। उसी के साथ साथ में पावर शेयरिंग का एक एग्जांपल ये भी है कि जब पॉलिटिकल पार्टीज और प्रेशर ग्रुप्स के बीच में शेयर किया जाता है, तो पॉलिटिकल पार्टीज और प्रेशर ग्रुप्स के बीच में पावर शेयरिंग का एग्जाम्पल क्या है, जैसे कोलिजन गवर्नमेंट। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना होती है। अब अगर हम बात करें क्या, अब अगर हम बात करें यहां पे कि अलग अलग आपको जो कीवर्ड्स इस चैप्टर में देखने को मिलेंगे, तो एथनिक एक इंपॉर्टेंट कीवर्ड है।